Hello friends, welcome to Studybuzz. अगर मैं XAT exam की बात करूं तो XAT exam में एक आपका सेक्शन आता है Decision Making, और इस सेक्शन के बारे में जो एस्पिरेंट्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनको बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं होती एंड ये सेक्शन आपके एग्जाम में मेक और ब्रेक बन जाता है। ठीक है भाई, अगर आप देखोगे ये जो सेक्शन है इसमें काफी सारे कॉन्सेप्ट भी होते हैं, कुछ tricks भी होती हैं जिसकी हेल्प से आप जल्दी जल्दी अपने आंसर पे पहुंच सकते हो एंड क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कैसे करना है उसकी अप्रोच भी आपको सीखनी है। भाई अगर मैं अपनी खुद की बात करूं तो XAT 2020 में भाई मैंने Decision Making में स्कोर किया था 99.8 परसेंटाइल। तो मैंने जो भी अप्रोच फॉलो की थी, जो भी मैं कॉन्सेप्ट यूज करता हूं, जिस तरीके से मैं अपने सारे क्वेश्चन सॉल्व करता हूं, आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं बहुत डिटेल में। एक एक चीज को बहुत ध्यान से समझ लेना, क्योंकि इसके बाद आपको काफी ज्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा अपने Decision Making के सेक्शन पे। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर वीडियो में आपको कॉन्सेप्ट भी मिल जाएंगे, आपको मेरी अप्रोच tricks भी मिल जाएंगी एंड जो क्वेश्चंस हैं जिस टाइप के एग्जाम में पूछे जाते हैं वो भी आपको मैं यहाँ पे सॉल्व करा दूंगा, जिससे आपका एक कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन हो जाएगा। So my name is Saurabh Kothari, let's start. Video start करने से पहले भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसी जितनी भी रिवीजन वीडियोस है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, कॉलेजेस के फॉर्म एंड कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन जो एक MBA एस्पिरेंट के लिए इंपॉर्टेंट है उसकी वीडियोस आपको मिलती रहे। एंड बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि जितने भी नोटिफिकेशंस हैं एंड जितनी भी वीडियोस हैं कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। एंड इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल है Studybuzz Education, यहाँ पे भाई आपको रिवीजन नोट्स मिलते रहते हैं जनरल नॉलेज के, मैथ्स के फॉर्मूले के, इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी वर्ड्स के, तो जाके सब्सक्राइब कर लो, फॉलो कर लो ताकि कोई भी चीज आपसे मिस कभी ना हो। एंड अगर आप MBA के एस्पिरेंट हो तो हमारा पेन ड्राइव कोर्स ले सकते हो, आप इंडिविजुअल पेन ड्राइव कोर्स भी ले सकते हो, क्वांट का, वर्बल का, एलआरडीए का, जीके का। अदरवाइज आप कॉम्बो कैट या कॉम्बो MBA भी ले सकते हो, जिसमें आपको जीडीपीआई वैट साथ में कॉम्प्लीमेंट्री मिलता है। इस पेन ड्राइव कोर्स में आपको सारे के सारे लेक्चर कराए जाते हैं, बेसिक से लेके एडवांस तक सारे कॉन्सेप्ट्स आपको सिखाए जाते हैं, पूरी की पूरी प्रैक्टिस कराई जाती है। एंड इसके साथ ही आपको मिलता है आपका स्टडी प्लानर और पोर्टल, जिसमें आपके topic wise assignments, topic wise test, sectional mocks and full length mocks included होते हैं। तो इस पेन ड्राइव कोर्स को करने के बाद आपको कोई भी कोचिंग ज्वाइन नहीं करनी, कोई भी बुक नहीं चाहिए, कोई भी टेस्ट सीरीज नहीं चाहिए, फुल फ्लेजेड आपके कैट एंड MBA preparation में ये कंप्लीट कर देगा। ठीक है, अगर आप देखना चाहते हो पेन ड्राइव कोर्स में क्या-क्या चीजें मिलती है तो आपको पता है हर एक टॉपिक के आपको वीडियोस मिलते हैं बेसिक से लेके एडवांस तक। जो पोर्टल होता है उस पर हर एक टॉपिक का टेस्ट होता है बेसिक एडवांस के लिए, ताकि आप प्रैक्टिस कर पाओ। वीकली आपको जीके करंट अफेयर टेस्ट मिलता है। एंड इसके साथ ही अगर आप फुल लेंथ मॉक्स देखना चाहते हो तो कैट के mocks, SNAP, XAT, IFT, NMAT, TISSNET, SRCC, CMAT, C T, X G M T, P G D B A, हर एक एग्जाम के मॉक्स आपको मिलते हैं। पेन ड्राइव कोर्स की जो किट होती है उसमें आपको स्टडी प्लानर भी मिलता है, जहां पे आप अपनी डेट सेट कर सकते हो, उसके अकॉर्डिंग आपके डेली गोल्स आते रहते हैं। तो आप अपनी वीडियो देखो, टॉपिक को प्रैक्टिस करो, अपने डेली गोल्स को मीट करो एंड अपनी प्रिपरेशन को बेस्ट लेवल पे लेके जाओ। तो इस पेन ड्राइव कोर्स में आपकी पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी। अगर आप इस कोर्स के बारे में कुछ और जानना चाहते हो तो इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, double nine five eight nine three double seven zero five पे आपको सारी डिटेल शेयर कर दी जाएंगी। एंड जो आपकी पेन ड्राइव किट है, अगर आप ऑर्डर करते हो within seven to eight days आपके घर पे वो आ जाती है, जिसके बाद आप अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हो। So let's start with our video now.
भाई देखो, Decision Making अगर आप देखोगे एज अ टॉपिक तो भाई सबसे इंपॉर्टेंट है। आप कल को दो साल बाद किसी ना किसी कंपनी के मैनेजर बनोगे और मैनेजर के सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है Decision Making. अगर आप देखोगे भी जितने भी एप्टीट्यूड एग्जाम होते हैं, चाहे कैट हो, चाहे XAT हो, चाहे आईएफटी हो, इन एग्जाम्स में ये नहीं देखा जाता कि भाई आपकी नॉलेज कितनी है, इसमें ये देखा जाता है कि आप मिनिमम टाइम में मैक्सिमम आउटपुट निकाल सकते हो या नहीं निकाल सकते। तभी तो भाई आपको क्वेश्चन आसान देता है, बहुत इतने डिफिकल्ट क्वेश्चन कभी नहीं देता एंट्रेंस में कि हो ही नहीं सकते, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि भाई कि Decision Making बहुत अलग पार्ट है, बट ये है कि Decision Making आपने हर एग्जाम में किया है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। तो मिनिमम टाइम में मैक्सिमम आउटपुट निकालना है, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से क्या बेस्ट डिसीजन होना चाहिए, अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच को यूज करना है एंड उसके बाद उसके बाद भाई क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। दो टाइप के आपको क्वेश्चन मिलेंगे, एक मिलेगा आपको इंडिविजुअल क्वेश्चन जिसमें आपको एक छोटा सा केस दे दिया जाएगा और उस केस को आपको सॉल्व करना पड़ेगा। दूसरा होगा ग्रुप्ड क्वेश्चन जिसमें भाई एक आरसी जितनी लेंथ का केस दे रखा होगा, एक पूरा बिजनेस सिनेरियो दे रखा होगा एंड उस सिनेरियो के ऊपर आपको चार से पांच क्वेश्चन डायरेक्ट मिल जाएंगे। तो इन्हीं दोनों टाइप के मैं आपको आज क्वेश्चंस कराऊंगा। बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन आएंगे, जैसे एथिकल डिलेमा आएगा, जैसे भाई बिजनेस पर्सपेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से आएगा, फाइनेंशियल एस्पेक्ट आएगा, तो बहुत सारी चीजें आएंगी और आपको भाई मैं ये बताऊंगा कि कैसे आपको करना है। और उससे पहले मैं आपको बताता हूं हमारा फाइव स्टेप प्रोसेस क्या है जिससे हम Decision Making के सारे क्वेश्चंस को जो है वो अटेम्प्ट करने वाले हैं आज। देखो, सबसे पहले जब भी आपके सामने एक क्वेश्चन आ रहा है, चाहे वो इंडिविजुअल केस हो चाहे वो ओवरऑल केस, आपको दो चीजें पांच चीजें याद रखनी है दिमाग में जो मैं आपको फाइव स्टेप प्रोसेस बता रहा हूं। वो है सबसे पहले रीडिंग द केस स्टडी. सबसे पहले भाई जो आपको केस दिया हुआ है उसे फटाफट से रीड करो और रेलिवेंट पॉइंट्स को दिमाग में ऑब्जर्व कर लो। देखो, मैं आपको बोलूंगा कि इस केस स्टडी के नोट्स बना लो, तो नोट्स बनाने कोई पॉइंट नहीं है, इतना टाइम नहीं होता। अपने दिमाग में आपको पॉइंट बनाना है, तो दिमाग में आपको पॉइंट बनाना है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग लो, ठीक है, और कोरिलेट करो फैक्ट की, और छोटी छोटी जो चीजें दे रखी है, छोटी छोटी चीजें उस पर ध्यान देना। आपको जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको ज्यादा क्लैरिटी आएगी उस बात से, ठीक है। और कोशिश करना कि भाई जब आप रीड कर रहे हो आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोच रहे, आप अपने आप को दूसरों के शूज में पुट कर रहे हो, you are trying to put yourself in shoes of the people who are involve in the case. ठीक है, काफी केस छोटे होंगे, काफी बड़े होंगे, तो सारे केस को एनालाइज करो, अंडरस्टैंड लो, बेसिक अंडरस्टैंडिंग की केस कहना क्या चाह रहा है। दूसरा, रीडिंग द क्वेश्चन। यार अब आपके सामने हो सकता है सिंगल क्वेश्चन हो या हो सकता है पाँच क्वेश्चन हो, ये पाँचों क्वेश्चन को आप फटाफट से रीड करो। रीड करने का फायदा क्या है? रीड करने का फायदा ये है कि आप बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाओगे और आप एग्जैक्टली वही चीज ढूंढोगे जो पूछी जा रही है। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है एनालाइजिंग द ऑप्शंस। ये यहाँ पे गेम स्टार्ट हो जाता है जो आरसी का, अ, Decision Making का गेम है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। आपको एनालाइज इसलिए बोल रहा हूं, ये सेक्शन इतना डिफिकल्ट क्यों माना जाता है? ये सेक्शन डिफिकल्ट इसलिए माना जाता है क्योंकि यहाँ पे कोई भी आंसर राइट या रॉन्ग नहीं होता, यहाँ पे कुछ भी ब्लैक एंड व्हाइट नहीं होता, यहाँ पे सब कुछ ग्रे होता है और आपको इन ग्रे में से बेस्ट शेड को पिक करना है। ठीक है, तो भाई अगर आप देखोगे मैथ्स का अगर मैं पेपर कर रहा हूँ, इंग्लिश कर रहा हूँ, मुझे पता है एक आंसर सही होगा, तीन गलत होंगे। Decision Making में ऐसा नहीं है, एक ज्यादा सही होगा, दूसरा कम सही होगा, यही फर्क होगा। ठीक है, तो आपको भाई जो चीजें दिमाग में रखनी है वो यही रखनी है कि सारे आंसर सही हैं, but, but subtle subtle differences होते हैं हर एक ऑप्शन में, उन सटल डिफरेंसेस को ऑब्जर्व करना है। ऑब्जर्व करने के बाद आपको सही आंसर को टिक करना है। अब सही आंसर करूँगा कैसे, उसके लिए मैं यूज करूँगा एलिमिनेटिंग मेथड। यही मेथड मैं यूज करूँगा। आपको मैं पहले ही बता रहा हूँ, एक भी question, not even a single question आप डायरेक्टली ऑप्शन देख के टिक नहीं करोगे, नहीं करोगे, नहीं करोगे। हम पहले पाँचों ऑप्शन में से डिलीट करेंगे, माइनस करेंगे, ये हटाओ, ये हटाओ, ये हटाओ, लास्ट वाला टिक करेंगे। अगर आपको क्वेश्चन रीड करते ही दूसरे ऑप्शन में लग रहा है ये आंसर होगा तो उसे टिक नहीं करना है, पाँचों ऑप्शन पढ़ने हैं, फिर एलिमिनेट करना है और उसके बाद मैं आंसर को टिक करूँगा। और जो लास्ट चीज है वो मैं क्या करूँगा भाई, मैं आंसर को करूँगा वेरीफाई। वेरीफाई कैसे करूँगा ये आपको पता चलेगा जब मैं आपको क्वेश्चंस बताऊँगा। तो आपको एक स्ट्रेटजी समझ में आ गई है, ये स्ट्रेटजी हम लगाने वाले हैं। क्वेश्चन करने कैसे हैं ये अब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट यार। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन ये आ चुका है, ये एक्चुअल मैं एग्जाम के क्वेश्चन करा रहा हूँ, एक्चुअल एग्जाम के क्वेश्चन करा रहा हूँ। इसके बाद जब आप ये वीडियो देख लोगे मैं आपके साथ शेयर करूँगा एक असाइनमेंट, वो असाइनमेंट आपको सॉल्व करना है, तभी वही मार्क्स बनेंगे, तभी ज्यादा मार्क्स बनेंगे, नहीं तो दिक्कत है। ठीक है, तो ये केस पढ़ना है भाई, पहले वीडियो को पॉज करना है, पॉज करने के बाद खुद एक बार अटेम्प्ट करना है, और अटेम्प्ट करने के बाद आप मेरा सॉल्यूशन देखोगे। ठीक है, तो क्वेश्चन को रीड करते हैं भाई। क्वेश्चन क्या कह रहा है, Seema was a finance manager in an MNC and felt that gender discrimination at work place hampered her career growth. Further she quit the job and started a company. While started the company, Seema ने डिसाइड किया था कि भाई equal proportion of male and female रखूँगी। ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से मिल गया है। उसके बाद वो कह रही है छह साल में सीमा एक बहुत सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बन गई और अपने बिजनेस को उसने एट लोकेशन में एक्सपेंड कर दिया। एक्सपेंड करने के बाद उसके सामने एक एथिकल डिलेमा आ गया। ये यहाँ पे आ गया एथिकल डिलेमा का क्वेश्चन। एथिकल डिलेमा आ गया क्योंकि उसने रियलाइज करा कि जो फीमेल एम्प्लॉइज हैं वो यार सिटी टू सिटी ट्रेवल नहीं करना चाहती, लेट आवर नहीं रुकना चाहती, स्ट्रेच नहीं करना चाहती वर्क आवर्स, इसीलिए, इसीलिए उसने ये देखा कि जो मेल एम्प्लॉयज हैं वो बिल्कुल भी हेजिटेट नहीं करते हैं, तो उसके सामने अब वही वाली सिचुएशन आ गई जो उसके सामने आई थी एमएनसी के टाइम। एमएनसी में भाई जेंडर डिस्क्रिमिनेशन इसीलिए होता था क्योंकि भाई फीमेल को वहां पे कम रिस्पेक्ट मिलती होगी या कम उनको काम मिलता होगा या फिर वो ज्यादा इंटरेस्टेड होती नहीं होगी। सेम सिचुएशन सीमा ने फेस करी। अब सीमा के सामने वही चीज आ गई है कि भाई एक तो उसके सामने प्रेशर आ गया कि भाई वो फीमेल एम्प्लॉयज रिड्यूस करके मेल एम्प्लॉयज बढ़ाएं ताकि कंपनी की एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस बढ़ जाए। दूसरा उसको ये भी पता है कि भाई equal representation of male and female ही वो रीजन था कि उसने अपनी कंपनी स्टार्ट करी थी। तो what should she do as a consciousness female entrepreneur? भाई अब आपको ये बताना है आंसर का सॉल्यूशन क्या होगा। आपके सामने पांच ऑप्शन है। See if the willing employees could be given assignment which do not require travel time and involve less over time, reduce the number of female employees, let the status quo continue, henceforth hire only male employees, she should close the business. आपको यहाँ पहले क्वेश्चन को रीड करना है। जैसे मैंने आपको बताया हमें पूरी भाई डिटेल मिल गई है केस की। अब मैं क्वेश्चन रीड करूंगा। क्वेश्चन में दो चीजें वो बोल रहा है। सबसे पहला, सबसे पहले बोल रहा है कंसाइजनेस। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ ओन कॉन्शियसनेस या फिर ओन प्रिंसिपल, ओन कंसाइज, ठीक है, अपने प्रिंसिपल्स को ध्यान रखते हुए। और दूसरा जो वर्ड यहाँ यूज हो रहा है वो है एंटरप्रेन्योर। आप भाई ऐसा नहीं है कि आप भाई सोचोगे फीमेल के पॉइंट ऑफ व्यू से, नहीं, आप एक एंटरप्रेन्योर हो तो अपने बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचना है आपको। तो आपको अपना बेस्ट डिसीजन लेना है, इन पांचों में से बेस्ट डिसीजन क्या होना चाहिए, ठीक है। अब मैं ऑप्शंस को देखना स्टार्ट करता हूं, मैं नीचे से ऑप्शंस देखना स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले भाई मुझे वो कह रहा है कि she should close the business. क्या ये करना चाहिए? आप मुझे सबसे पहले तो ये बताओ। हम करेंगे एलिमिनेशन मेथड यूज। ये तो भाई एकदम ही बेकार है, ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है, ये गलत है। क्यों गलत है भाई? क्योंकि उसने बिजनेस क्लोज करने के लिए स्टार्ट थोड़ी किया था। कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ कि अपना बिजनेस बंद कर दो ये सॉल्यूशन है। भाई मेरे सामने कोई प्रॉब्लम आ गई है तो मैं उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या करूंगा कि भाई मैं पूरी कंपनी बंद कर दूं? दिस इज नॉट राइट. तो ये मेरा कैंसिल हो गया ई ऑप्शन। डी पे आता हूं, hence hire only male employees. हाँ ये भाई समझ में आ रही है मुझे बात कि भाई ये स्ट्रॉन्ग ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि भाई कंपनी साफ साफ कह रही है कि मेल एम्प्लॉइज जो है वो भाई अच्छा काम करते हैं, उनको एफिशिएंसी ज्यादा होगी और उसके सामने प्रेशर भी है। तो ये एक ऑप्शन है जो भाई निकल के आता है, इसको मैं कंसिडर करूंगा। तो ये मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया। इसके बाद है let the status quo continue. Status quo continue का मतलब होता है जो जैसा है वो वैसा ही रह रहा है। भाई ये तो नॉन सेंसिकल है ना भाई। अगर हमें एक सिचुएशन दी है तो वो सिचुएशन इसीलिए तो दी है ताकि हम उसे सॉल्व करें, या हमने सिचुएशन इसलिए दी है कि सिचुएशन जैसी है वैसी रहने दे। तो ये भी मेरा ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, ठीक है। अब आते हैं सेकंड वाले के। सेकंड वाला कह रहा है reduce the number of female employees as it is business requirement, she should not let affect her business. ठीक है, ये पॉइंट जो है ये पॉइंट है तो ठीक, लेकिन ये एक्सट्रीम है, एक्सट्रीम है इसलिए भाई अगर मान लो वो सारे के सारे फीमेल एम्प्लॉयज को निकालने लगेगी तो at the end of the company में कोई नहीं बचेगा, ठीक है। और कहीं भी, कहीं भी ये मेंशन नहीं किया हुआ कि अगर कोई भाई एम्प्लॉय लेट तक नहीं रुक सकता तो उसे टर्मिनेट कर दो, तो ये बहुत ज्यादा एक्सट्रीम है, this is not a ideal response जो करना चाहिए, तो ये मेरा गलत हो गया। अब है पहला वाला option, see if willing female employees could be given assignment which do not require travel and involve less overtime. See if female, तो इसमें देखो भाई ये एक स्ट्रॉन्ग आ रहा है, ये एक तरह से आप देखोगे तो एक मिडल पाथ बन गया। भाई प्रॉब्लम क्या थी, प्रॉब्लम दो थी, एक तो ये था कि मेल इंप्लॉइज जो थे वो भाई डिफिकल्ट काम कर लेते थे, और फीमेल इंप्लॉइज के साथ ये है कि भाई वो ओवर वर्क नहीं कर पाती या ट्रैवल नहीं कर पाती। तो ये एक सॉल्यूशन ऐसा है जो मुझे समझ में आ रहा है। वो सॉल्यूशन क्या है, ये मिडल पाथ बन गया है। मिडल पाथ किस चीज का बन गया है कि भाई जो दोनों प्रॉब्लम थी, अब क्या है आप कंपनी को इस तरह से रीशफल कर दो कि भाई जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम है जिसमें सिटी टू सिटी ट्रैवल करना है उसको आप मेल को दे दो, और जो ऐसा काम है जो ऑपरेशनल काइंड ऑफ वर्क है या फिर कुछ अदर वर्क है जिसमें टाइम कम लगता है और आपको ट्रैवल भी ज्यादा नहीं करना पड़ता, वो आप फीमेल को दे दो। तो एक ये भी मेरा सॉल्यूशन है जो निकल के आता है। अब देखो भाई मैंने पूरा क्वेश्चन सॉल्व करा, मेरे पास ए और डी बच गए दो ऑप्शन। अच्छा एक बात ध्यान रखना, आपके सामने हमेशा ऐसा होगा 99% केसेस में कि आप दो ऑप्शन पे आके रुक जाओगे, दो ऑप्शन पे आके रुक जाओगे तो आपको करना क्या है वो मैं आपको बता रहा हूं। जब भी आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, देखो एक होता है आइडियल आंसर और एक होता है प्रैक्टिकल आंसर। हमारे सामने कभी भी क्या होता है, दो चीजें आती हैं और दो चीजें जो होती हैं वो ये होती हैं कि भाई हमें पता नहीं होगा, 99% केसेस में ऐसा होगा भाई आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होगे फिर आप बोलोगे मैं नैरो डाउन होके इन दो आंसर्स पे तो आ गया हूं, अब इन दोनों में से क्या सही होगा। हाँ ऐसा होगा कि आप जब स्टेटमेंट रीड करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या होना चाहिए, बट कभी-कभी जब आगे आपको मैं अभी कराऊंगा, जब लॉन्ग पैसेजेस कराने वाला हूं, उसमें आपको ये लगेगा कि भाई मैं ये दोनों आंसर सही है, बिल्कुल परफेक्ट आंसर है, मैं क्या टिक करूं। तो जब भी आपके सामने ऐसी सिचुएशन आए कि आपको दो हैं और दोनों ऑप्शन आपको लगता है कि फ्लॉलेसली परफेक्ट है, उनमें कोई एरर ही नहीं है, तो आपको भाई मोस्ट आइडियलिस्टिक वाला सेलेक्ट करना है। ये मार्क कर लो कि मोस्ट प्रैक्टिकल वाला नहीं करना, मोस्ट आइडियलिस्टिक वाला करना है। Don't look left, don't look right, just mark the most idealistic answer in case अगर आप बीच में स्टक हो गए हो जहां पे आप खुद ही डिलेमा में आ गए हो कि दोनों आंसर सही है, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन में अगर मैं देखूं, अब मेरे सामने फर्स्ट और फोर्थ दोनों आंसर हैं, अब मुझे ये देखना है कि भाई ज्यादा बेटर कौन सा है, ज्यादा बेटर कौन सा है। अब अगर मैं फोर्थ वाला देखूं तो ये भी अगर आप देखो सेकंड वाले का एक्सटेंडेड वर्जन है, मतलब थोड़ा सा एक्सट्रीम है कि अब आने वाले टाइम में सिर्फ मेल को ही हायर करो। ये तो गलत है ना कहीं ना कहीं, मतलब 1% तो गलत है ही ना कि सिर्फ आप मेल को हायर करते रहोगे तो थोड़ा सा गलत है। क्यों? क्योंकि भाई कंपनी जो स्टार्ट हुई थी वो स्टार्ट इसी प्रिंसिपल पे हुई थी। देखो यहाँ पे आ गई प्रिंसिपल वाली बात जो क्वेश्चन में दिखा हुआ है, यही इसी प्रिंसिपल पे था कि भाई इक्वल रिप्रेजेंटेशन रहेगा। तो अगर आप मेल को हायर करते रहोगे तो एक टाइम के बाद इक्वल रिप्रेजेंटेशन खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरा बेस्ट पॉसिबल आंसर क्या है, बेस्ट पॉसिबल आंसर है ए।
See if willing female employees could be given assignment which do not require travel and involve less time. समझ में आया क्वेश्चन आपको? भाई क्वेश्चन इसी तरह से करना है, अपने लॉजिक्स को बिल्ड करना है, ऑप्शन को एलिमिनेट करो। अगर आप ऑप्शन को एलिमिनेट करोगे तो आपका 10 में से 8 बार आंसर सही आएगा ही आएगा। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई पॉज करो, फिर से पॉज करो, पॉज करने के बाद पहले पूरी वीडियो देखो, क्वेश्चंस को रीड करो और खुद टिक करो, ठीक है। ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, केस क्या कह रहा है? केस ये कह रहा है कि एक डाटा मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और इन्होंने एक प्रोडक्ट बेचा था जिसमें फ्यू बग्स थे, बग्स मतलब कुछ एरर टाइप हो गए, ठीक है। अब वो कह रहा है कि वो प्रोडक्ट ऑलरेडी 1 मिलियन लोगों को बेच चुके हैं। अब उनको बाद में रियलाइज हुआ कि भाई अगर ये बग रहे तो वो कस्टमर्स को बहुत ज्यादा बुरी तरह से इफेक्ट कर सकता है, मतलब हो सकता है डाटा चोरी हो जाए कस्टमर का या कुछ प्रॉब्लम हो जाए। तो अब कंपनी क्या करे, क्योंकि उनको यह भी पता है कि अगर उन्होंने कस्टमर को बताया तो उनकी क्रेडिबिलिटी भी मार्केट में खत्म हो सकती है, लोग सोचेंगे भाई इनका प्रोडक्ट तो बेकार आता है। तो अब आपसे पूछा है which is the most ethical option. भाई क्वेश्चन को 3 बार रीड करो तब जाके आप पकड़ पाओगे क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, ठीक है। अब मुझसे पूछा है what will be the most ethical option for the company. Company के लिए यहाँ पे सबसे एथिकल क्या है, क्या करना चाहिए कंपनी को, क्या नहीं करना चाहिए। आओ ऑप्शन देखते हैं फटाफट से। ऑप्शन कह रहा है पहला, apologize and fix up the bugs for all customer even if it has to incur loss. दूसरा है do not tell the customer about bugs and remove only when the customer face problem even it means the losses. Keep silent and do nothing. चौथा है keep silent but introduce an improved product that is bug free at the earliest. Take the product off the market and apologize the customer. अब अगर आपने क्वेश्चन को ध्यान से रीड करा ना, क्वेश्चन ने बोल दिया पहले कि मुझे बताओ एथिकल क्या है, तो एथिकल इसमें से ना ही बी है, ना ही सी है और ना ही डी है। तीनों के तीनों जो हैं वो हाईली अनएथिकल है कि आप भाई चुपचाप बैठे हो, कस्टमर का लॉस हो रहा है तो मैं ये काम करता ही नहीं, तो ये तो गलत है, ठीक है, कस्टमर को पता ही नहीं है, तो इसका मतलब ये तो तीनों के तीनों अनएथिकल है। तो देखो आपको 2 सेकंड में आपने क्वेश्चन को पकड़ लिया और आपने तीन क्वेश्चन, तीन ऑप्शन कर दिया एलिमिनेट। अब मेरे पास 2 बचे, ए बचा है और ई बचा है। अब देखते हैं दोनों में से ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन सा है, ठीक है बच्चों। तो फर्स्ट वाला और फिफ्थ वाला बैठ पढ़ते हैं। फिफ्थ वाला कह रहा है take the product off the market and apologize the customer, और ए बोला है apologize and fix up the bug and for all the customer even if it has to incur losses. अब देखो इन दोनों को अगर आप ध्यान से रीड करोगे, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग लोगे, तो आपको पता चलेगा कि जो ए वाला ऑप्शन है ना वो थोड़ा बेटर है। रीजन बीइंग अगर ई वाला लोगे तो भाई आपका प्रोडक्ट ही चला गया, प्रोडक्ट चला गया तो लाइफ टाइम का लॉस हो गया, हुआ कि नहीं हुआ। ए वाला जो है वो उसमें अपोलोजाइज कर लोगे और अपने बग्स का भाई जितने भी बग हुए हैं उसको आप ठीक करके दे दोगे तो कंपैरेटिव लॉसेज है वो कम होंगे और भाई उनका प्रोडक्ट इंप्रूव होगा। जो अभी के कस्टमर्स हैं वो भी थोड़ा सा आपको बिलीव करेंगे कि हाँ यार इनका प्रोडक्ट ठीक है। ऐसा एक्चुअल में होता है। अगर आपको पता ना हो भाई अभी रिसेंटली एक कार कंपनी भी थी जिसके भाई गाड़ी में अगर आपने देखा एमिशन का प्रॉब्लम चल रहा था, तो भाई एमिशन का प्रॉब्लम चल रहा था, उन्होंने सारी गाड़ियां फ्री में ठीक करी थी, चाहे लॉस हो चाहे ना हो, लेकिन एक गुडविल जो है वो खराब होने के बाद थोड़ी बहुत ठीक भी होती है। कस्टमर का एक रिलायबल ट्रस्ट बनता है कि हाँ यार अगर हमारी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है या हमारे सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम है तो हमारी कंपनी हमें प्रोटेक्ट करेगी, ठीक है। ऐसे ही अगर आपने देखा हो सैमसंग का केस हुआ था, जब उनका फोन ब्लास्ट हो रहा था भाई, बार बार ब्लास्ट हो रहा था, तो कंपनी ने बोला था सारे के सारे फोन वापस दे दो और आप नए फोन ले जाओ जिसमें नई बैटरी लगी हुई है। तो कंपनीज करती हैं और यही इस केस में बेस्ट पॉसिबल आंसर भी है। तो ये मेरा आंसर हो गया, apologise fix up the bug for all customer even it has to incur losses, ठीक है। तो भाई एक्चुअल कंपनीज में भी जब ऐसा कुछ होता है तो वो यही ऑप्शन को सेलेक्ट करती है और यही करना चाहिए। मोस्ट आइडियलिस्टिक भी यही है, मोस्ट प्रैक्टिकल भी इस केस में यही आंसर है। आ जाओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद भाई ये तो कंपैरेटिवली फिर भी इजी है जो सिंगल केस है, इसके बाद जो क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे बिग केस वाले, तो वो आपको और भी अच्छे से दिमाग लगा के करने हैं। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहले नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। वो कह रहा है the city of Nagpur Nagar has a population of 10 million, 2 million among whom were rich, 3 million poor and 5 million belong to the middle class. Saundarya cosmetic manufactured and ये तो वो कह रहा है भाई एक सिटी है नागर जिसमें 10 मिलियन टोटल लोग हैं, जिसमें से 2 मिलियन जो है वो रिच हैं, 3 मिलियन पुअर हैं और 5 मिलियन जो है वो मिडिल क्लास को बिलोंग करते हैं। एक कंपनी है जिस कंपनी का नाम है सौंदर्य कॉस्मेटिक्स और वो ब्यूटी प्रोडक्ट बेचती है रिच क्लास को एट अ प्रीमियम प्राइस। अब वो क्या करेंगे कि उनके जो प्रोडक्ट हैं भाई वो कस्टमर में बहुत पॉपुलर है और उनका कस्टमर कौन है, रिच क्लास उनका कस्टमर है। और वो कह रहे हैं कि भाई मिडिल क्लास और पुअर जो सेगमेंट है वो भी भाई ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं बट खरीद नहीं सकते। क्यों? क्योंकि प्राइसेस बहुत हाई है। और धीरे धीरे ऑफ लेट मतलब टाइम के साथ कंपनी को ये रियलाइज होता है कि जो सेल ग्रोथ है वो भी स्टैग्नेंट हो रही है रिच सेगमेंट में, मतलब रिच सेगमेंट में उनकी ग्रोथ नहीं हो रही, धीरे धीरे स्टैग्नेंट हो गई, उतनी आ गई है। यहाँ पे जो क्वेश्चन है ना इसका आंसर भाई आप खुद सेलेक्ट करो क्योंकि पांचों ऑप्शन सही है कहीं ना कहीं, पांचों ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अब मैं देखना चाहता हूं भाई आप अपनी क्या Decision making अप्रोच लगाते हो, उसके बाद भाई मेरा आंसर देखना है आपको, ठीक है। इसको बहुत ध्यान से करना है भाई, ऐसे नहीं करना, मजाक में नहीं करना है। ये क्वेश्चन काफी ज्यादा ट्रिकी क्वेश्चन है। अब ये बोल रहा है which of the following is the best option for Saundarya cosmetic to maximise long term profit. ये बात मुझे समझ में आ गई कि मेरा भाई ऑब्जेक्टिव क्या क्वेश्चन का, कि मुझे प्रॉफिट्स को जो है वो क्या करना है भाई, वो करना है मैक्सिमाइज, ठीक है। मेरे पास पांच ऑप्शन है, sell the same product at lower price, same product को लोअर प्राइस पे बेच दो मिडल और पुअर क्लास को, sell its product under different brand names to middle and poor class, ठीक है, sell similar products of different quality with different brand name to middle and poor class. लगभग लगभग आप देखो शुरू के तीनों ऑप्शन एक ही बात बोलना चाह रहे हैं, डिफरेंट लैंग्वेज में बोलना चाह रहे हैं, थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट अलग है। चौथा, continue to reach target only and hope that today's middle class will be tomorrow's rich class. And fifth वाले को target middle class as it is the largest segment and forget about the rich class. अब देखते हैं भाई इसमें मैं क्या करूंगा। सबसे पहले, सबसे पहले मैं करूंगा एलिमिनेट। देखो फिफ्थ ऑप्शन देखो, फिफ्थ ऑप्शन कह रहा है कि target middle class and forget about the rich class. भाई forget about the rich class थोड़ी करना है मुझे, मुझे तो अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है। मैक्सिमाइज तभी होंगे जब रिच सेगमेंट भी होगा, मिडल भी होगा, पुअर भी होगा। अगर मैं मिडल की तरफ चला जाऊंगा तो एक टाइम बाद यहाँ पे स्टैग्नेट हो जाएगी ग्रोथ, ठीक है। तो ये ऑप्शन मेरा क्या हो गया, ये हो गया एलिमिनेट।
चौथा ऑप्शन देखता हूँ, continue to target rich only. भाई ये तो बहुत ही वेग बात है ना, ये तो वेग बात है, ये कभी मैक्सिमाइज प्रॉफिट नहीं करेगा, ये तो भाई स्टेटस को है, जो जैसा है वैसा ही रहने दो, तो इसका मतलब ग्रोथ उसकी कांस्टेंट रह जाएगी, तो डी वाला ही मैंने एलिमिनेट कर दिया। अब मेरे पास फर्स्ट सेकंड और थर्ड है, यहाँ पे भाई मैं सेम चीज बोल रहा हूं लेकिन डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में बोल रहा हूं, तीनों की अप्रोच डिफरेंट है, मुझे सेलेक्ट करनी है यहाँ पे क्या बेस्ट अप्रोच। अब देखो सबसे पहले sell the same product at lower prices to middle and poor class. अगर मैं सेम प्रोडक्ट को मिडल और पुअर को बेचूंगा तो क्या होगा भाई, रिच बोलेगा मैं पागल हूं क्या, मैं आपको इसी चीज का ज्यादा पैसा दे रहा हूं और मिडिल क्लास कम पैसा दे रहा है, तो जो उसकी गुडविल है वो रिच में खत्म ही हो जाएगी और भाई इससे कंपनी का होगा लॉस, प्रॉफिट जाएंगे नुकसान में, तो ये भी हट गया। अब आती है बी और सी की बात। अब यहाँ पे आपको सोचना है बहुत ज्यादा भाई, दोनों एकदम ग्रे आंसर हैं, दोनों बिल्कुल करेक्ट आंसर हैं, आपको अब ये देखना है ज्यादा अप्रोप्रिएट कौन सा है। इसको आप तभी सॉल्व कर सकते हो जब अपने केस को बहुत ध्यान से रीड कराओ। सेकंड ऑप्शन और थर्ड ऑप्शन को रीड करने से पहले एक लाइन को हम फिर से रीड करते हैं, वो रीड क्या है, many people from the middle and poor segment of the population aspired to buy these product. भाई जो मिडल और पुअर सेगमेंट है वो यही प्रोडक्ट लेना चाहता है, वो ऐसा नहीं है कि कोई और प्रोडक्ट लेना चाहता है। तो आप एक चीज ध्यान रखो कि भाई अगर मैं ब्रांड नेम चेंज कर दूंगा तो वो प्रोडक्ट जो है वो प्रोडक्ट ही चेंज हो जाएगा और लोगों की एस्पिरेशन जो थी, जो डिजायर थी, वो खत्म हो जाएगी। भाई सस्ते प्रोडक्ट तो मार्केट में बहुत आते होंगे ना डिफरेंट ब्रांड के, लेकिन डिफरेंट ब्रांड का तो मतलब वही हो गया ना कि कोई और कंपनी है, तो इसका मतलब लोग इस प्रोडक्ट को नहीं लेंगे। ये हो गया गलत। अब देखो सी वाला क्या मेरा वेरीफाई हो रहा है answer, sell similar products of different quality standard. हाँ ये हो रहा है, ये भाई सिमिलर प्रोडक्ट उसी ब्रांड के अंदर मैंने एक कैटेगरी और निकाल दी, भाई डिफरेंट क्वालिटी स्टैंडर्ड की है, उसी टाइप के प्रोडक्ट है, इसमें चाहे डिफरेंट ब्रांड नेम दे दो, मतलब भाई मेन कंपनी जो है वो रहेगी सौंदर्य है, और सौंदर्य का एक छोटा सा प्रोडक्ट और है for middle and lower class, या भाई कम रुपए में या छोटी क्वांटिटी कम स्टैंडर्ड का, तो मिडिल क्लास और पुअर क्लास के लिए ये ज्यादा अप्रोप्रिएट है। ये मैं नहीं कह रहा कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यही आंसर होना चाहिए, बट बी और सी में सी वाला जो है कंपैरेटिवली बेटर है, क्योंकि इसमें जो लोगों की एस्पिरेशन है वो भी पूरी हो गई, सिमिलर प्रोडक्ट है उसी ब्रांड नेम के नीचे है, चाहे ब्रांड नेम जो सब्सिडरी ब्रांड नेम है वो मैंने चेंज कर दिया है, लेकिन जो मेन ब्रांड है वो बिल्कुल सिमिलर रहेगा, ठीक है, जो मेन ब्रांड है। और उसके बाद जो आपका रिच सेगमेंट है उसको भी बुरा नहीं लगेगा, क्यों? क्योंकि उसे हमेशा लगेगा कि मेरे पास तो प्रीमियम क्वालिटी है, और जो मिडल और लोअर वाला है उसके बाद डिफरेंट क्वालिटी स्टैंडर्ड है। तो तीनों में ये टारगेट कर सकता है, इसमें ये मिडल में भी लॉन्च कर सकता है और लोअर में और भी ज्यादा डिफरेंट क्वालिटी स्टैंडर्ड के साथ कर सकता है। ऐसा करता है कौन करता है आपको पता होगा, अमूल का जो भाई पैकेट वाला मिल्क आता है भाई उसमें ये होता है, अगर आपने देखा हो कभी कि डिफरेंट क्वालिटी ऑफ मिल्क आता है भाई, एक टोन्ड होता है, एक डबल टोन्ड होता है, एक ट्रिपल टोन्ड होता है। तो भाई जो जिस सेगमेंट में आता है वो उस सेगमेंट का परचेज कर लो, और भाई अमूल जो है वो बिगर ब्रांड रह गया और डिफरेंट ब्रांड बन गया उसका भाई single tone, double tone, triple tone और डिफरेंट क्वालिटी हो गई। तो ये इसका प्रॉपर आंसर हो गया, ये हमारा आंसर टिक हो गया। आपको बात समझ आई कि नहीं आई? ठीक है, आओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि तुम एक रिक्रूटमेंट मैनेजर हो किसी कंपनी में और तुम मयंक का इंटरव्यू ले रहे हो, एक हार्ड वर्किंग पर्सन है, लेकिन उसकी प्रॉब्लम है भाई, उसकी प्रॉब्लम ये है कि वो इंग्लिश फ्लुएंटली नहीं बोल पाता और वो वर्नाकुलर मतलब मीडियम स्कूल में पढ़ा है और कॉलेज में पढ़ा है, तो उसकी इंग्लिश जो है वो फ्लुएंट नहीं है। तो इस केस में आप क्या करोगे if the company has vacancies? ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट हाईलाइट है। अब आप पाँचों पॉइंट पढ़ोगे, पाँचों कहीं ना कहीं सही है, लेकिन आपको बेस्ट पिक करना है जो सबसे ज्यादा सही है, ठीक है। तो भाई आपको यहाँ पे ये टिक करना है। तो आप इस केस में क्या करोगे, सबसे पहला ऑप्शन है I would hire him at all cost, मैं भाई हायर कर लूँगा किसी भी कॉस्ट पे। दूसरा है आप उसे प्रोडक्शन ऑफ फाइनेंस की जॉब नहीं दोगे, प्रोडक्शन फाइनेंस की जॉब दोगे, मार्केटिंग की जॉब नहीं दोगे जहाँ पे अच्छी कम्युनिकेशन चाहिए। थर्ड है I would ask him to improve his communication, come back. I would not hire him, he might be a burden on the organisation because his organisation of poor, I would hire him for the job. ये है। अब देखते हैं ये एलिमिनेट सबसे पहले कौन कौन से हो रहे हैं। I would hire him at all cost, भाई ये तो बिल्कुल ही वेग नेचर है, एट ऑल कॉस्ट क्या तरह की कॉस्ट, तो ये एकदम गलत है, ये कोई स्टेटमेंट समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं भाई और कौन कौन सा मैं यहाँ से एलिमिनेट कर सकता हूँ। मैं फोर्थ वाला क्या एलिमिनेट कर सकता हूँ, फोर्थ वाला रीड करो। फोर्थ वाला कह रहा है कि I would not hire him as he might be a burden on the organisation because of his poor communication skill है यहाँ पे, sorry, because of his poor communication skill and ये है। तो भाई आप यहाँ पे क्या टिक करोगे? अब देखो I would not hire him as he might be a burden on the organisation because of his poor communication skill. और जो थर्ड पॉइंट है I would hire him to improve his communication come back again, ये दोनों ही कहीं ना कहीं नेगेटिव है। देखो फोर्थ वाला क्या है कि आप उसे बोलोगे भाई बर्डन है ये है, लेकिन भाई आपको एक लाइन यहाँ पे रीड करनी है, हार्ड वर्किंग यंग गाय। भाई कंपनी में तो हार्ड वर्किंग लोगों की जरूरत है ना यहाँ पे भाई, क्योंकि ये दिया नहीं हुआ कि भाई वो अपनी और बाकी चीज में एक्सपर्ट है कि नहीं है, तो मैं ये एज्यूम करूँगा ऐसे क्वेश्चन में कि बाकी चीजों में ये परफेक्ट है, बस कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम है, तो हर चीज में परफेक्ट है तो भाई बर्डन तो नहीं है ना, बस कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम है, तो ये भी मेरा फोर्थ वाला ऑप्शन भी गलत है। थर्ड वाला भी सिमिलर है भाई, थर्ड वाला मान लो मैंने उसे बोला को कम्युनिकेशन घर जा, वो घर जाके हो सकता है वो वापस ही ना आए, उसकी ईगो हट जाए, वो सोचे भाई मुझे बोला ऐसे अब मैं कंपनी में जाऊँगा ही नहीं, और कंपनी जो है वो एक हार्ड वर्किंग एम्प्लॉय को लूज कर देगी। अब बात आती है सेकंड और फिफ्थ की। यहाँ पे भाई ये दो ग्रे कलर मुझे निकल गए हैं, मुझे देखने ज्यादा ग्रे कौन सा है वो मैं सेलेक्ट कर लूँगा। तो अब वो कह रहा है I would hire him for a production of finance job but not for a marketing job which requires good communication skill. और फिफ्थ बोला I would hire him for the job he is good at and providing training in the other area. अब देखो भाई यहाँ पे जो बेस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो आंसर है ऑप्शन नंबर फाइव। भाई जिसमें आप गुड हो उसमें ही तो सेलेक्ट करोगे ना, बाकी एरिया में तुम्हें ट्रेनिंग दे देंगे। भाई सेकंड वाला जो ऑप्शन है, सेकंड वाला जो ऑप्शन है भाई आप एक चीज देखो, आप ये कैसे अज्यूम कर सकते हो कि प्रोडक्शन ऑफ फाइनेंस में कम्युनिकेशन नहीं चाहिए? हो सकता है यहाँ पे भी जो लोग काम करते हैं उनका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा हो, यहाँ पे भी इंग्लिश यूज होती हो, सिर्फ मार्केटिंग जॉब में इस कम्युनिकेशन स्किल यूज होती है, ये तो गलत है। और दूसरी बात है आपको क्या पता वो प्रोडक्शन ऑफ फाइनेंस में गुड है, हो सकता है वो ऑपरेशन में गुड हो, हो सकता है वो मार्केटिंग बहुत अच्छी करता हो बट इंग्लिश नहीं बोल पा रहा हो। तो इसीलिए भाई इसका आंसर ये होगा I would hire him for the job he is good at, जिसमें वो अच्छा है, और जो चीज उसकी प्रॉब्लम है वहां पे उसे ट्रेनिंग प्रोवाइड कर देंगे। ये आंसर है और यही कॉर्पोरेट्स में होता है। आपको सेलेक्ट किया जाता है अपनी कैपेबिलिटीज पे, फिर आपको टाइमली भाई ट्रेनिंग मिलती है, हर तीन महीने में, हर दो महीने में अलग अलग चीज की ट्रेनिंग मिलती है, ताकि आप एक बेटर रिसोर्स बन के निकलो। भाई कंपनी अगर आपके ऊपर पैसा खर्च कर रही है ट्रेनिंग में तो वो इसीलिए कर रही है क्योंकि कल आप उसे आउटपुट दोगे उसी चीज से, तो वो इसीलिए आपको ट्रेन करती है। जितनी भी आप देखोगे IT companies होती है जो आप कॉलेज लेवल में पढ़ के जाते हो, भाई वो कॉलेज में जो आप पढ़ के जा रहे हो वो आप कभी कंपनीज में इनकॉर्पोरेट थोड़ी करते हो। कंपनी अपनी ट्रेनिंग देती है, लेकिन कंपनी ये देख लेती है हाँ बंदा ये रिसर्च वाला अच्छा है, ये फाइनेंस में जा सकता है, ये ऑपरेशन में जा सकता है, इसका थिंकिंग स्किल ऐसा है, तो वो आपको सेलेक्ट कर लेती है आपकी स्किल्स के ऊपर, फिर आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड कर देती है जो जो आपको चीजें वीक है या थोड़ा सा जहाँ पे एरिया ऑफ इंप्रूवमेंट है। तो ये मेरा बेस्ट पॉसिबल आंसर हो गया और ये मेरा करेक्ट आंसर आ गया। आओ बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आया है असली क्वेश्चन। भाई ये क्वेश्चन ऐसा है जो मतलब आप करोगे तो भाई मजा आ जाएगा इस क्वेश्चन को अगर आपने सॉल्व कर लिया, और अगर आपने भाई ऐसे क्वेश्चन को पकड़ लिया तो आप ये समझ लो आपके सीधे सीधे छह क्वेश्चन मतलब छह मार्क्स आ गए हैं XAT के पेपर में। ठीक है, पॉज करो, दो मिनट लगाओ, इस पैराग्राफ को दो या तीन बार रीड करो, फिर आगे कराऊंगा इसके क्वेश्चंस। भाई वो क्या कह रहा है, देखो वो कह रहा है एक राजीव सिंघल है जो chairman of board of directors है लोहा इंडिया लिमिटेड का, लोहा के कंपनी है, स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, और भाई उसके साथ आए हैं बाकी डायरेक्टर्स, जितने कंपनी के बाकी डायरेक्टर्स थे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वो आए हैं, और वो भाई कंपनी का जो प्रेसिडेंट है गणेश ठाकुर उसके अगेंस्ट में कंप्लेन करने आए हैं, उसने कुछ हरकतें करी होंगी और भाई उन लोगों ने डिमांड करा है कि भाई प्रेसिडेंट को फायर कर दो। अब क्या मैटर हुआ है ये देखते हैं, कौन है गणेश ठाकुर और उसने क्या किया। भाई गणेश ठाकुर ये रहा बंदा, और इसने अभी अभी ये रिसेंटली अपॉइंट हुआ एज अ प्रेसिडेंट, और इसने भाई देखा कि कुछ प्रॉब्लम्स हैं, मैनेजमेंट इंप्लॉइज प्रॉब्लम्स हैं, और उसने कहा कि मैं डायरेक्ट डील करूंगा इंडिविजुअल से। तो उसने अब ये लाइन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये लाइन देख लेना, इसको मार्क कर लेना, ये आपका आगे यूज होगी। Did a company did not have a history of strikes or any form of collective action. कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि भाई कंपनी बंद हुई है, लोगों ने भाई हड़ताल करी हो, स्ट्राइक करी हो, कंपनी अच्छे से चल रही है, इसका मतलब वहां पे अच्छा वर्क कल्चर है, लोग वहां पे काम करने से खुश है। लेकिन लेकिन मिस्टर ठाकुर को ऐसा लगा कि भाई अगर वो डायरेक्टली डील करेगा इंडिविजुअल से तो भाई वो डायरेक्ट अच्छे से डील कर सकता है मैनेजमेंट के साथ। तो इसमें एक इसने इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव लिया ठाकुर साहब ने। वो इनिशिएटिव ये लिया कि उसने कहा कि जो सुपरवाइजर्स की जो वेजेस है वो खुद पर्सनल लेवल पे नेगोशिएट करेगा हर एक सुपरवाइजर से इंडिविजुअली। तो इसीलिए उसने कहा कि मैं इस नेगोशिएशन मीटिंग में किसी और को इन्वॉल्व नहीं करूंगा, जो एचआर डिपार्टमेंट है, जो पर्सनल डिपार्टमेंट है, उसे भी नहीं करूंगा मैं, ताकि मैं बिल्कुल अनबायस्ड डिसीजन ले सकूं। भाई कभी-कभी ऐसा होता है कि डिपार्टमेंट वाले लोग होते हैं, उसमें कोई फेवरिज्म हो जाता है, वो कहता है भाई ये वाला सुपरवाइजर अच्छा है, इसको ज्यादा सैलरी दे दो। तो उसने कहा कि मैं बिल्कुल अनबायस्ड होकर डिसीजन लूंगा और मैं सारे के सारे सुपरवाइजर की सैलरी खुद डिसाइड करूंगा। उसने नेगोशिएट करा और उसने भाई हर एक, हर एक कॉन्ट्रैक्ट को, हर एक सुपरवाइजर के लिए उसने एक अलग से कॉन्ट्रैक्ट बनाया, हर किसी का अलग सैलरी डिसाइड करी। तो इसने सोचा कि भाई इससे फायदा क्या होगा, जो भी मेरे साथ भाई लोग जुड़ रहे हैं, जो सुपरवाइजर हैं, उनको भाई अपना रिवॉर्ड मिलेगा परफॉर्मेंस का। भाई जो ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा उनकी सैलरी ज्यादा होगी, ऐसा नहीं होगा कि सबकी सैलरी बराबर है।
इसने पूरा का पूरा भाई प्रोसेस सक्सेसफुल इंप्लीमेंट कर दिया था, एक्सेप्ट यहाँ पे अब आ गया ट्विस्ट कहानी का, except those in working in night shift. जो नाइट में शिफ्ट में काम करते थे उनसे उसने डीलिंग नहीं करी, उनसे उसने बात नहीं करी, और उसने क्या करा, उसने बस क्या करा कि उसने देखा जो मॉर्निंग वालों की शिफ्ट है, जो डे शिफ्ट में जो सुपरवाइजर है, उसी के अकॉर्डिंगली उसने एक यूनिलेटरी बेंचमार्क लगा दिया, एक एवरेज निकाल के कि भाई इतनी सैलरी दे दो नाइट वालों को। अब इससे हुआ क्या, सर्वल डेज रामलाल करके एक बंदा था, वो रामलाल नाइट शिफ्ट में काम करता था, वो भाई बहुत दिनों से कोशिश कर रहा था मिस्टर ठाकुर से मिलने के लिए, अपनी वेजेस के बारे में बात करने के लिए। उसे लगा कि भाई he was disgruntled not only over his failure but also over the lack of discussion about his wage contract prior to being its affected. उसने कहा कि भाई वेज कॉन्ट्रैक्ट की वजह से भी वो परेशान था और साथ में इसीलिए भी वो परेशान था, क्यों? क्योंकि वो प्रेसिडेंट से मिल ही नहीं पा रहा था, उसे अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा था। और साथ में ये दिया हुआ है कि जो रामलाल है भाई उसकी फैमिली में छह डिपेंडेंट है, तो उसे लगता था कि उसकी सैलरी थोड़ी सी ज्यादा होनी चाहिए और हो सकता है कुछ और चीजें उसे डिस्कस करनी हो। अब वो कह रहा है भाई लास्ट थर्सडे क्या हुआ, जो रामलाल था वो गया प्रेसिडेंट के ऑफिस में और उससे बात करने की कोशिश की, लेकिन हर बार की तरह भाई सेक्रेटरी ने इस बार भी रिफ्यूज कर दिया और बोल दिया कि ठाकुर साहब बिजी हैं और वो आपसे नहीं मिल सकते। इस बात से गुस्सा आ गया रामलाल को और रामलाल भाई प्रेसिडेंट के ऑफिस में घुस गया और भाई मिस्टर ठाकुर को वो चिल्लाने लगा कि मेरी सैलरी को बढ़ाओ, मेरी वेजेस को बढ़ाओ। इस बात पे मिस्टर ठाकुर जो था उसने भाई गुस्से में बोला रामलाल को get out of his office, and उसने बोला कि भाई ये सारी बातें तुम ऑफिशियल चैनल के थ्रू करो। डिस्पाइट, अब यहाँ पे ये बात ध्यान रखना, उसने बोला कि अपना ग्रीवेंस जो है वो ऑफिशियल चैनल के थ्रू करो, बट रामलाल बहुत दिन से कोशिश कर रहा था, सेवरल डेज लिखा हुआ है, ठीक है। इस बात से रामलाल को गुस्सा आया और उसने रामलाल पे स्विंग एट प्रेसिडेंट कर दिया और बदले में जो प्रेसिडेंट था उसने भाई एक पंच मारा रामलाल के और रामलाल जो है वो बेहोश हो गया, अनकॉन्शियस हो गया। ये मुझे पूरा केस दिया हुआ है। अब मुझे पूरा केस समझ में आ गया है क्या क्या हुआ क्या क्या नहीं हुआ। अब मैं आता हूं क्वेश्चन के ऊपर। सबसे पहला question, the most likely premise behind mister Thakur initiative regarding individualised meeting seems to be. अब वो कह रहा है कि क्या थॉट प्रोसेस रहा होगा इन पांचों में से, क्या होना चाहिए आंसर, ठीक है। अब मिस्टर ठाकुर ने सैलरी को डिसाइड करने के लिए जो इनिशिएटिव लिया था उसके पीछे क्या प्रीमाइस था, हम देखेंगे वही जो हमारा प्रॉब्लम था, क्या करेंगे हम एलिमिनेट करेंगे ऑप्शन को, ठीक है। अब देखो सबसे पहले he would not, he, last से देखते हैं, he would be able to know who trouble makers in the plant are by interacting with the supervisor. भाई ये तो कहीं डिस्कशन हुआ ही नहीं ना, ये तो बस एक तुम एजम्पशन ले रहे हो कि हाँ डिस्कशन किया होगा, बट डिस्कशन तो सैलरी के ऊपर हुआ था, तो ये तो हो गया गलत। डी वाला देखते हैं कि management will be able to force supervisor to accept lesser wages individually. उसने ये तो कहा ही नहीं ना, अगर आपको याद हो, अगर हमने देखा हो तो उसमें क्या लिखा हुआ है, उसमें हमने देखा था कि भाई जो लोग अच्छा काम करेंगे उनको रिवॉर्ड मिलेगा, ये तो बोला ही नहीं कि सैलरी कम एक्सेप्ट करो, तो ये पॉइंट भी हमारा चला गया, ठीक है। थर्ड देखते हैं, थर्ड देखते हैं individual agreements with supervisor would allow the management to prevent any possible collective action by the supervisor. अब ये बात तब वैलिड होती जब पहले ऐसा कुछ हुआ होता कि पॉसिबली भाई सारे वर्कर्स ने हड़ताल करी हो, लेकिन हमने पढ़ा था did not have a history of strike, तो भाई कोई हिस्ट्री स्ट्राइक में नहीं है, तो ये भी तुमने क्या करा, this is contradictory to the passage. भाई कॉन्ट्राडिक्टरी है, क्योंकि कॉन्ट्राडिक्टरी इसलिए है क्योंकि कंपनी ने तो पहले ही बोल दिया कि उनकी कंपनी में कभी कुछ हुआ ही नहीं ऐसा एग्रेसिव केस, ठीक है, तो ये भी मेरा डिलीट हो गया। अब बचा मेरे पास ए और बी। ए और बी देखते हैं भाई, बी वाला देखते हैं, बी क्या कह रहा है, employee related policy should allow scope for bargaining by which employee leads to unsatisfied employees. भाई ये अगर तुम स्टेटमेंट पढ़ोगे, स्टेटमेंट ही अपना आप में वेग है, ये स्टेटमेंट वेग है। अगर आप देखोगे फर्स्ट पार्ट जो है इस स्टेटमेंट का वो सेकंड पार्ट का कॉन्ट्राडिक्टरी है, तो ये भी गलत है। ए वाला देखते हैं, involving of company present wage problems will lead to a better goodwill towards management among the workers. हाँ ये सही है, यही तो उसका थॉट प्रोसेस था ना। ये देखो पैसेज में लिखा हुआ है कि भाई उसने कहा था कि अगर मैं खुद करूंगा, ये देखो however mister felt dealing directly with he could portray management concern for the employees. तो यही चीज है कि भाई गुडविल एक अच्छी बनेगी वर्कर्स के सामने और वर्कर जो है वो मैनेजमेंट के ऊपर ट्रस्ट करेंगे। देखो किसी भी कंपनी में प्रॉब्लम क्या होती है, प्रॉब्लम यही होती है कि वर्कर्स को हमेशा लगता है कि मैनेजमेंट मुझसे ज्यादा काम करा रहा है और मैनेजमेंट को लगता है कि वर्कर्स बिल्कुल काम नहीं कर रहे। तो अगर भाई मैनेजमेंट जो टॉप मैनेजमेंट है वो वर्कर्स के साथ अच्छे से डील करेगा, उनसे डायरेक्ट इंटरेक्शन करेगा, तो भाई एक गुडविल बनेगी और उस गुडविल के ऊपर भाई आपको काम मिलेगा। अच्छा यही चीज होती है भाई बड़ी बड़ी कंपनीज में अगर आप देखोगे गूगल वगैरह में, तो गूगल वगैरह कंपनी दुनिया में इसीलिए इतनी पॉपुलर है क्योंकि उनका वर्क कल्चर दुनिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर बोला जाता है। उनसे बोला जाता है भाई वर्क लाइफ बैलेंस प्रोवाइड करते हैं। काफी सारी कंपनीज ऐसी हैं जो कहती हैं कि भाई आप 80% जो है वो काम करो, 20% आप अपना बिजनेस करो अगर आप करना चाहते हो तो। गूगल कहता है कि भाई आपको मैं हर साल कुछ ना कुछ दूंगा, वर्क कल्चर अच्छा रहेगा, फ्राइडेज को काम कम करना है। तो इस तरह से इंपॉर्टेंट चीज होती है। किसी भी कंपनी में ऐसा होगा कि आप बहुत ज्यादा प्रेशर डाल रहे हो और आप टॉप मैनेजमेंट जो है वो भाई गाली दे रहा है अपने एम्प्लॉयज को, वर्कर्स को, तो वो भाई बंदा छोड़ के भाग जाएगा कंपनी को। तो यही उसका पर्पस था कि भाई टॉप मैनेजमेंट डायरेक्ट बात करेगा सुपरवाइजर से, तो सुपरवाइजर जो है वो खुश रहेगा। देखो तीन लेवल होते हैं किसी कंपनी में, एक होता है टॉप लेवल, एक होता है मिडल लेवल और एक होता है लोअर लेवल। टॉप लेवल होता है जिसमें आपके प्रेसिडेंट होते हैं, चेयरमैन होता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, सीईओज, सीएमओ, जितने भी सी लेवल एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, ठीक है बच्चों। उसके बाद भाई अगर मैं आपसे बोलूं मिडल लेवल, तो मिडल लेवल होते हैं जो मैनेजर्स होते हैं, marketing manager, finance manager, HR manager. और फिर होता है लोअर, लोअर में होते हैं आपके सुपरवाइजर्स वगैरह, सुपरवाइजर्स हो गए, इंस्पेक्टर्स हो गए, जो वर्कर्स को मैनेज करते हैं, ठीक है। तो टॉप लेवल को लोअर लेवल तक अगर आपका कोऑर्डिनेशन अच्छा है तो भाई हमेशा कंपनी अच्छे से परफॉर्म करेगी और कंपनी में एक गुडविल बनी रहेगी। यही चीज यहाँ पे बताई गई है। ये मेरा पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया। आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू पे। Out of the following which one of the seems most likely to be cause of Ramlal grievance. Ramlal grievance का सबसे ग्रीवेंस जो था, जो उसे भाई गुस्सा आ रहा था, वो परेशान था, उसका सबसे ज्यादा रीजन क्या है, ये आपको देखना है। सबसे पहले भाई देखते हैं his disappointment with the management philosophy of having one to one interaction.
were in be forced to ये, ठीक है। अब अगर आप पहला ऑप्शन ध्यान से पढ़ोगे तो ये फिलोसफी जो थी, ये फिलोसफी एक कलेक्टिव इशू है भाई, टारगेट पॉलिसी को कर रहा है ये, ये कह रहा है भाई पॉलिसी में कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन हमें तो रामलाल की बात करनी है ना individually. His disappointment with the management philosophy of having one to one interaction at the supervisor were in way to accept the wage contracts, ये तो पूरी पॉलिसी की बात कर रहा है, इसमें रामलाल कहाँ आया, वो तो आया नहीं, तो ये मेरा ऑप्शन हो गया गलत, ठीक है। दूसरा वाला देखते हैं, his being in the night shift had worked to his disadvantage as he could not interact with the management regarding his problem. यही तो बात है, यही तो बोला था पैसेज में कि भाई जो डे वाले थे उनके लिए तो इंडिविजुअली बात करी गई थी, लेकिन नाइट वालों के लिए एक एवरेज आउट लगा के बस एक बेंचमार्क सेट कर दिया कि ये तुम्हारी वेजेस होगी। तो ये मेरे पास पॉसिबल आंसर निकल के आ रहा है, लेकिन अभी मैं टिक नहीं करूंगा, अभी मैं देखूंगा मेरे पास नीचे है क्या। He was not allowed to meet chairman of the board of director. अब आपको लगेगा कि ये भी सही है, लेकिन अगर आप ध्यान से पढ़ोगे चेयरमैन जो था वो तो भाई राजीव सिंघल था ना, चेयरमैन की तो बात ही नहीं हुई, वो भाई यहाँ पे प्रेसिडेंट होता तो मैं कहता हाँ ये भी एक पॉइंट है जो कंसीडर किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ है चेयरमैन, तो ये अपने आप ही ऑप्शन चला गया। जब ये चला गया ए और सी तो ऑल ऑफ these तो वैसे ही चला गया। अब आता है फोर्थ वाला, employee in the night shift forced to stay away from the family during the day time, therefore he could not interact with his family much. भाई ये तो कहीं लिखा ही नहीं है, ये तो हो सकता है कि हाँ हो सकता है कि नाइट वाले एम्प्लॉय जो है उनको ऐसा लगता हो, लेकिन ये कंसर्न जो है ये रामलाल ने ना बोला कहीं, ना इसने कहीं बोला। इसने बस ये बोला था कि मेरी फैमिली में छह मेंबर थे जो मेरे पे डिपेंडेंट है, लेकिन ये कहीं नहीं बोला कि मुझे टाइम नहीं मिलता और ये सब नहीं होता, तो ये भी कंसर्न इसका नहीं था। तो मेरा आंसर क्या हो गया, मेरा आंसर बेस्ट पॉसिबल बी आ गया। आप इसको वेरीफाई करना चाहते हो तो वेरीफाई कर सकते हो। उसने बहुत दिनों तक कोशिश की थी प्रेसिडेंट से बात करने के लिए, लेकिन उसकी प्रॉब्लम जो है वो सॉर्ट नहीं हो रही थी, इसीलिए उसे गुस्सा आया and that become the major cause of Ramlal grievance. आया समझ में कि नहीं आया? अब आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है कि Decision Making मुझे करना कैसे है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? अभी भाई आगे बहुत सारे क्वेश्चन और बचे हैं, जितने क्वेश्चन हमने कर लिए हैं उतने ही क्वेश्चन बचे हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि क्या आप कॉन्सेप्ट समझ पा रहे हो। कॉन्सेप्ट ये है कि भाई लॉजिकल रीजनिंग लगानी है, साथ में साथ में बेस्ट अप्रोप्रिएट आंसर को सेलेक्ट करना है। एलिमिनेशन टेक्निक यूज करोगे तो कभी आपका आंसर गलत होगा ही नहीं। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the most important causal factor for this entire episode could be, could be भाई इस पूरा जो ये काम हुआ ये क्यों हुआ ये आपको मुझे बताना है। तो भाई पूरा एपिसोड जो हुआ वो उसके पीछे कारण क्या था ये हमें बताना है। हमें कुछ कुछ दे रखे, trying to follow divide and policy rule, paternalistic approach towards the mature individual organizations, legalistic approach to employee problem, inconsistent dealing of Mr. Thakur with supervisor, inadequate standard for measurement of supervisor on job performance. अब देखते हैं भाई सबसे पहला, सबसे पहला भाई हम देखते हैं क्या कहीं पे भी ऐसा बोला था उसने कि डिवाइड एंड रूल करना चाहता हूं मैं, करना चाहता हूं, ये आपकी एजम्पशन है, दिस इज एब्सोल्युटली रॉन्ग, ठीक है। फिर सेकंड वाला ऑप्शन दिया हुआ है कि भाई फैब्रिकेट कर रहा है, ऑप्शन को फैब्रिकेट कर रहा है, paternalistic approach toward mature individual in the organisation, कुछ बात ही नहीं हुई मैच्योर इंडिविजुअल, तो ये भी कहीं ना कहीं से रिलेटेड नहीं है। Legalistic approach to employees problem, क्या ये कहीं मेंशन है? कहीं भी मेंशन नहीं है केस स्टडी में, ये भी गलत है। अब आता है डी और ई, दोनों भाई सही लग रहे हैं मुझे। Inconsistent dealing of mister Thakur super, हाँ भाई इनकंसिस्टेंट डीलिंग थी भाई, डे वालों के साथ उसने डीलिंग करी, नाइट वालों के साथ नहीं करी, तो हाँ ये पॉइंट दिया हुआ है। चौथा, inadequate standard for measurement of supervisor on the job performance, हाँ ये भी मुझे बिलीवेबल लग रहा है कि भाई हो सकता है कि भाई जो एम्प्लॉय है वो सेटिस्फाइड ना रहा हो। लेकिन लेकिन अगर हम ध्यान से पढ़ते हैं पैसेज को तो पैसेज में दिया हुआ है कि जो उसका इनिशिएटिव था वो तो अच्छा था, बट इंप्लीमेंटेशन खराब हुई थी। इंप्लीमेंटेशन इसलिए खराब हुई थी क्यों? क्योंकि उसने भाई डिफरेंस किया था, इनकंसिस्टेंट हो गया था वो, डे वालों के साथ तो वो कंसिस्टेंट था, नाइट वालों के साथ वो मिला ही नहीं था, तो इसीलिए वो सबके वन ऑन वन नहीं कर पाया। तो इसीलिए इसीलिए मेरा डी वाला ज्यादा आंसर सही है। ये वाला बिलीवेबल है, this seems to be correct, but D वाला इज मोर करेक्ट। और मुझे क्या टिक करना, मुझे मोर करेक्ट वाला टिक करना, तो मेरा ई वाला भी एलिमिनेट। आपको अप्रोच समझ में आ रही है, दो में कंफ्यूजन होगी, लेकिन मुझे ज्यादा सही है उसे टिक कर देना है बिना सोचे समझे। आपको ये नहीं सोचना भाई ये भी सही है ये भी सही है, हाँ सही है, लेकिन ज्यादा सही कौन सा है, ज्यादा सही है डी। डी थोड़े ज्यादा एक्यूरेट पिक्चर दे रहा है। अब आओ अगले क्वेश्चन, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको और दिमाग लगाना है। क्वेश्चन कह रहा है the situation with mister Lal could have been avoided if mister Thakur had. अब वो बोला जो लाल को भाई जो सिचुएशन हुई थी वो अवॉइड हो सकती थी, इनमें से वो क्या क्या कर देता। उसके बाद क्वेश्चन तो कुछ और है, क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा ऑप्शन पहले होना चाहिए था और कौन सा ऑप्शन उसके बाद होना चाहिए। मतलब चारों ऑप्शन इसका मतलब सही है, लेकिन पहले कौन प्रायोरिटी पे रहता, तो वो देखते हैं। Delegated the task of negotiation of wage contracts for night employees to personnel department, created a process for supervisor in the working shift, कि भाई नाइट शिफ्ट वालों के लिए एक प्रोसेस बनाता जिसमें भाई उनको चांस मिलता उससे भी इंटरेक्ट करने का। तीसरा वो कहता कि created an open door policy that would have employees to see without any appointment, कि भाई एक घंटा ऐसा होता कि भाई एक से दो बजे तक आप लोग आके मिल सकते हो, जिसको मिलना है, कोई प्रॉब्लम डिस्कस करनी है, और भी ज्यादा गुडविल बन सकती थी। चौथा वो कह रहा है postpone the decision of wage revision for supervisor, दो महीने के लिए भाई पोस्टपोन कर देते और ये बोल के पोस्टपोन कर देते कि हर दो महीने में शिफ्ट तो होते ही होते हैं। ठीक है, अब मुझे इसमें से देखना है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है। भाई इन सब में से आपको पता है सबसे ज्यादा मोस्ट सही चीज कौन सी रहती है इस केस में। अगर इस केस को अवॉइड करना था तो जो प्रोसेस मॉर्निंग वाले के साथ हुआ था वही वो अगर नाइट वालों के साथ कर देता तो ये प्रॉब्लम अराइज ही नहीं होती। इसका मतलब बी वाला जो है वो सबसे ज्यादा मेरे लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। ठीक है, बी वाला मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मान लो किसी कारणवश ऐसा हुआ कि बी वाला नहीं हो पाया, वो नाइट वालों से नहीं मिल पाया, तो दूसरा क्या बात थी जिससे रामलाल को गुस्सा आया था, पैसेज याद करो। दूसरी बात वो थी कि वो मिल भी नहीं पा रहा था, वो बहुत दिनों से कोशिश कर रहा था कि प्रेसिडेंट से मिल लूं, लेकिन भाई कभी उसका सेक्रेटरी मना कर रहा था, कभी कुछ मना कर रहा था। इसका मतलब, इसका मतलब कि अगर वो कुछ इस तरह की पॉलिसी बना देता तो भी हो सकता है जो नाइट वाले एम्प्लॉय तो एटलीस्ट बात कर लेते, और बात कर लेते तो उसे इतना गुस्सा नहीं आता और प्रॉब्लम जो है वो अराइज नहीं होती। देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो बी वाला था ही था, बी के बाद सी वाला था, सी के बाद मान लो वो मिल भी नहीं पाया था, हो सकता है वो अपने बिजी शेड्यूल की वजह से वो किसी से मिल भी नहीं सकता था, किसी को अपॉइंटमेंट नहीं दे सकता था। तो जो एचआर डिपार्टमेंट था, याद करो इसने पैसेज में लिखा था, इसने एचआर डिपार्टमेंट को बिल्कुल हटा दिया था कि ये लोग नहीं इंटरफेयर करेंगे, मैं अकेला इंटरव्यू करूंगा। तो अगर भाई एम्प्लॉयज को मौका मिलता कि वो अपना प्रोसेस जो है वो अपना प्रॉब्लम जो है वो पर्सनल डिपार्टमेंट पर्सनल डिपार्टमेंट जाके डिस्कस कर पाते, तो कहीं ना कहीं शायद शायद जो रामलाल जैसे लोग थे जो डिससेटिस्फाइड थे वो अपना नेगोशिएशन उनके साथ तो कर लेते, वो बताता भाई मैं यहाँ पे काम करता हूँ, ये करता हूँ, चाहे प्रेसिडेंट से नहीं मिल पाया लेकिन उसे एक वे आउट तो मिलता कि if not president then personnel department. तो ये ए हो गया। और जो डी है वो तो बिल्कुल वेग है, मतलब वो तो सबसे लास्ट ऑप्शन था कि भाई पोस्टपोन कर दो, ये तो वो वाली बात हो गई, वर्कर्स को डिमांड कर रहे हैं आप कह दो नहीं दो महीने बाद आना, फिर वो दो महीने बाद फिर आएंगे, वो तो और ज्यादा डिससेटिस्फेक्शन रेज करो, तो ये लास्ट है। तो B C A D should have been the ideal sequence of the events. तो बी होता, बी नहीं तो सी करना, सी नहीं तो ए, ए नहीं तो डी, मतलब इन चारों में से चारों सही हैं, चारों करने चाहिए थे, लेकिन ये B C A D process follow करता तो सबसे बेस्ट रहता। ठीक है, ये समझ में आ गया आपको। अब आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई? अगला क्वेश्चन कह रहा है apart from the supervisors working night shift, executive of which department will have the most justified to be disgruntled with Mister Thakur's initiative. वो कह रहा है कि भाई नाइट शिफ्ट वाले एम्प्लॉयज के अलावा और कौन-कौन से डिपार्टमेंट है जिनको प्रॉब्लम हुई होगी, जिनको गुस्सा आया होगा, जो सेटिस्फाइड नहीं रहे होंगे मिस्टर ठाकुर के one on one interaction with employees जो इवेंट उसने किया था। देखो सबसे पहले भाई, सबसे पहले सबसे बुरा तो लगा होगा, फॉर श्योर लगा होगा पर्सोनल डिपार्टमेंट वालों को। भाई पर्सोनल डिपार्टमेंट वालों को बोला होगा, उनको लगा होगा भाई हमारा जो काम है वो काम हमें ही नहीं मिल रहा, हमारा काम हमें ही नहीं दे रहा, वो खुद कर रहा है, तो इसका मतलब उस डिपार्टमेंट की तो कोई रेलिवेंस ही नहीं है। इसका मतलब ये जो डिपार्टमेंट है इसको तो प्रॉब्लम कहीं ना कहीं रही होगी, रही होगी, मतलब ई तो हंड्रेड परसेंट रहा होगा। भाई सोचो ना, आपका एक काम है और आपका बॉस कहता है भाई तू काम मत कर मैं करूंगा तेरा काम, तो तुम्हें लगेगा मैं तो यूजलेस हूं। तो वही वाली चीज यहां पर आ गई, तो इसका मतलब ई को लगने लगा कि मैं यूजलेस हूं, तो इसका मतलब भाई ई तो है वो डिससेटिस्फाइड रहा होगा, वो डिसकनेक्टेड रहा होगा। तो भाई आप ऑप्शन ए और ऑप्शन थर्ड ये तीनों तो हटा ही दो क्योंकि इसमें ई है ही नहीं और ये होना जरूरी है। अब मेरे पास बचा है सेकंड, फोर्थ और फिफ्थ। अब मैं देखता हूं भाई इसमें और कौन कौन सा डिपार्टमेंट जो है वो परेशान रहा होगा, ये मुझे देखना है। ठीक है, अब यार ये वाला डी वाला स्टेटमेंट पढ़ो, क्वालिटी कंट्रोल वाला जो डिपार्टमेंट था वो इसलिए डिसग्रंटलेट हुआ क्योंकि भाई मिस्टर ठाकुर ने उनसे पूछा ही नहीं क्वालिटी ऑफ स्टील। भाई क्वालिटी ऑफ स्टील तो इनिशिएटिव ही नहीं था ना, यह इनिशिएटिव तो वेज की हो रही है। क्वालिटी ऑफ स्टील की जब बात आती और क्वालिटी कंट्रोल वालों से नहीं पूछा जाता तो इनको गुस्सा आना चाहिए, लेकिन अभी तो इनका कोई रोल ही नहीं था इस इवेंट में, इस डिपार्टमेंट में कोई रोल ही नहीं था, तो इसका मतलब डी की कोई रिक्वायरमेंट है ही नहीं, डी की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो मेरा ऑप्शन नंबर टू भी एलिमिनेट हो गया। अब मेरे पास बचे दो option, A B and E, C D and E, यहां पे भी डी है, ये भी एलिमिनेट हो गया। अब मेरा आंसर अपने आप मुझे मिल गया फोर। देखा, तो एलिमिनेशन टेक्निक से भाई कितनी जल्दी आंसर सॉल्व हो रहा है। अब आप चाहो तो इसे वेरीफाई कर लो, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट डिससेटिस्फाइड रहा होगा, फाइनेंस डिपार्टमेंट डिससेटिस्फाइड रहा होगा और पर्सनल डिपार्टमेंट रहा होगा। पर्सनल मैंने आपको बता ही दिया क्यों रहा होगा। ए और बी भी देख लेते हैं। ए क्यों रहा होगा, production department for not being consultant regarding the behaviour of supervisor on the shop floor. बिल्कुल सही बात है भाई, आप आप किसी की सैलरी डिसाइड कर रहे हो तो जो उसके टीम में काम कर रहे हैं उस कम से कम उनसे पूछो तो सही कि भाई वो बंदे कैसे काम कर रहे हैं कैसा नहीं कर रहे, तो थोड़ा सा आपको आइडिया मिल जाएगा। तो हाँ, एक कहीं ना कहीं ये डिससेटिस्फाइड रहे होंगे। उसके बाद भाई फाइनेंशियल डिपार्टमेंट से लिखा ही नहीं गया, बात ही नहीं करी गई। भाई मान लो फाइनेंस डिपार्टमेंट है, वो कह रहे हैं हमारे पास इतना बजट ही नहीं है, आप सबको रिवॉर्ड दे रहे हो जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, बट हमारी डिपार्टमेंट का कोई बजट ही नहीं है, इतना पैसा ही नहीं है कंपनी के अंदर, तो इनको कहां से पे करोगे। तो फाइनेंस डिपार्टमेंट कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं भाई रहा होगा कंटेंशन में, क्योंकि प्रेसिडेंट ने उनसे बात ही नहीं करी कि कितना टोटल पैसा है जो सैलरी में एलोकेट करना है, वो बस डायरेक्ट बात करने लगा, तो कहीं ना कहीं ये भी डिससेटिस्फाइड रहा होगा और ई वाला तो रहा ही होगा। तो भाई मेरा आंसर भी प्रूव हो गया ए बी एंड ई। आया समझ में कि नहीं आया? आ जाओ भाई अगले क्वेश्चन पे आओ, अगले क्वेश्चन पे फटाफट से आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, which of the following managerial attributes does mister Thakur seem to lack the most. इनमें से कौन सी चीजें हैं जो वो लैक कर रहा है? Emotional instability under pressure, proactive problem solving, ethical behaviour, independent decision making, emotional stability under pressure. ये है ट्रिकी क्वेश्चन। क्या आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हो? आप पहले खुद अटेम्प्ट करो, फिर मेरा लॉजिक देखना कि क्या आपका लॉजिक और मेरा लॉजिक फिट हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है, आओ फटाफट फटाफट से आ जाओ। इमोशनल इनस्टेबिलिटी, भाई यहां पे तो ये गलत है, ये तो गलत है। क्यों? क्योंकि इमोशनल स्टेबिलिटी ये तो वो चीज है जो इसने दिखाई थी, ये लैक नहीं करी थी, ये तो दिखाई थी इसने। इमोशनली इनस्टेबल हो गया था, इसीलिए तो उसे मार दिया, उसे मार दिया और वो बेचारा बेहोश हो गया। प्रोएक्टिव प्रॉब्लम सॉल्विंग, क्या वो बंदा प्रोएक्टिव था या ये चीज लैक कर रहा था? भाई प्रोएक्टिव था, पहले से प्रोएक्टिव था, तभी तो उसने इतना बड़ा डिसीजन लिया कि भाई जो एम्प्लॉयज है उनकी सैलरी मैं इंडिविजुअली लेता हूं, उनका डिस्कस करता हूं, तभी जो है गुडविल बनेगी कंपनी में, तो ये तो पहले से था। एथिकल बिहेवियर, हाँ एथिकल बिहेवियर वो लैक कर रहा था। एथिकल बिहेवियर इसलिए लैक कर रहा था क्योंकि भाई उसने डिस्क्रिमिनेशन किया था मॉर्निंग और इवनिंग वालों में। फिर डी आया इंडिपेंडेंट Decision Making, भाई ये भी चीज उसके अंदर थी, ये लैक नहीं कर रहा था। क्वेश्चन पूछ रहा है seem to lack the most, जबकि इंडिपेंडेंट Decision Making तो इसमें थी, इसने तभी तो इंडिपेंडेंटली सबकी सैलरी डिसाइड की थी। और लास्ट है इमोशनल इंस्टेबिलिटी अंडर प्रेशर। अब मेरे पास चॉइस आया है भाई सी सही है या ई सही है। अब आप बताओ, एथिकल बिहेवियर भी उसने नहीं दिखाया क्योंकि वो मिला नहीं, और पांचवा दे रखा है कि भाई जो इमोशनल स्टेबिलिटी अंडर प्रेशर है वो कैसे करेंगे, मतलब वो भी वो लैक कर रहा था। आप बताओ इन दोनों में ज्यादा सही कौन सा है? भाई इन दोनों में से ज्यादा सही कौन सा है ये पता लगाने के लिए भाई आप पैसेज की पढ़ो लास्ट लाइन। पैसेज की लास्ट लाइन क्या आती है, Ramlal took a swing at the president which in turn punched Ramlal on the jaw and knocked him unconscious. इसका मतलब जब उसके ऊपर प्रेशर आया, रामलाल ने प्रेशर डाला, तो वो इमोशनली स्टेबल नहीं रहा और उसे गुस्सा आ गया और उसने थप्पड़ मार दिया और बेहोश कर दिया। क्या ये सही था? ये सही नहीं था। एथिकल बिहेवियर में भी ज्यादा एक्यूरेट आंसर है ऑप्शन नंबर फाइव। क्यों? क्योंकि उसने भाई अपनी स्टेबिलिटी, अपना इमोशन, उसकी कॉन्शियसनेस को लूज कर दिया अपनी, और वो भावनाओं में आ गया। जबकि एक अच्छा मैनेजर वही होता है जो भावनाओं में आकर डिसीजन नहीं लेता। अगर आप भावनाओं में आकर डिसीजन लोगे तो प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और आपको बता दूं भाई ऐसा रियल केस अभी हुआ था रिसेंटली, इन्फोसिस में यही तो हुआ था। इन्फोसिस में यही हुआ था, जो उसका सीईओ था, बोर्ड ऑफ मेंबर्स था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स था, और जो उसका चेयरमैन था, सब लोग भाई आपस में आ गए, सब लड़ने लगे एक दूसरे को कि भाई ये सही है वो गलत है। उसने फिर बोला, इसको बोला, ठीक है। फिर एंड में नंदन नीलकानी को अपॉइंट किया गया था कि भाई उसने कहा ये करो, ये सही है। ऐसा ही सेम टू सेम हुआ था टाटा में। मैं आपको भाई रियल एग्जांपल भी दे रहा हूँ क्योंकि इन्हीं से रिलेटेड आपको Decision Making देखने को मिलेगी इस साल, क्योंकि ये बड़े बड़े केसेस हुए हैं, एक्चुअल केसेस। हो सकता है कंपनी का नाम चेंज कर दो, बिल्कुल सेम केस आपको मिल जाए, क्योंकि XAT जो है वो एक्चुअल केसेस निकालता है, निकालता है, रॉ डाटा निकालता है, फिर वहां पे Decision Making क्वेश्चन देता है। टाटा के केस में भी यही हुआ था, जो रतन टाटा थे उन्होंने साइरस मिस्त्री को ब्लेम करा, साइरस मिस्त्री को निकाला, साइरस मिस्त्री का अपना अलग अप्रोच था। भाई टाटा की हमेशा से प्रेस्टीज रही है, वो प्रेस्टीज यही रही है कि भाई वो कभी भी अपनी कंपनी को बेचते नहीं है, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो। अगर आप एक चीज देखोगे तो भाई दुनिया में लोग यही कहते हैं, अगर प्रॉफिट मेकिंग कंपनी देखनी है तो रिलायंस में चले जाओ, अगर भाई आपको वर्क कल्चर देखना है तो टाटा में चले जाओ। और टाटा भाई हमारी कंट्री में एक ऐसी कंपनी है जिसका नमक से लेके जैगुआर तक सब तक आता है, सॉल्ट से लेके जैगुआर तक सब कुछ मिलेगा। टाटा ग्रुप में सौ से ज्यादा कंपनीज हैं, इतने सारे उनके रिसोर्सेज आते हैं, प्रोडक्ट आते हैं। लेकिन साइरस मिस्त्री क्या करते थे भाई, जो भी लॉस मेकिंग कंपनी थी उसको बेच देते थे। अब उनकी अप्रोच भी ठीक थी, उनको कहा था कि भाई एक बिजनेस है, लॉस हो रहा है तो बेच दो, लेकिन टाटा हमेशा प्रेस्टीज में लेता था सारी चीजें। टाटा कहता था जो हमारा है वो हमारा है, ठीक है। तो टाटा स्टील में भाई कुछ डीलिंग्स हुई, टाटा डोकोमो में कुछ डीलिंग्स हुई जिसपे कुछ क्वेश्चंस रेज हुए साइरस मिस्त्री पे, कुछ क्वेश्चन रेज करे रतन टाटा ने। तो इस तरह से यहाँ पे Decision Making की प्रॉब्लम आ गई। भाई देखो, अगर कोई बंदा उस लेवल पे बैठा हुआ है, चेयरमैन है, सीईओ है, प्रेसिडेंट है, इसका मतलब उससे नॉलेज तो है ही, जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस आ रहा है सिर्फ आइडियोलॉजी का, ठीक है। तो वही आइडियोलॉजी का केस हमने इस पूरे क्वेश्चन में पढ़ा था। हो सकता है प्रेसिडेंट अपनी जगह पे सही था, हो सकता है उसने कुछ एनालिसिस करा हो नाइट वालों के लिए, लेकिन अपने एक आइडियोलॉजी की बात आ जाती है जिसकी वजह से भाई जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है उन्होंने मीटिंग करी और चेयरमैन से बोला कि भाई जो मिस्टर प्रेसिडेंट है, मिस्टर ठाकुर है, उन्हें निकाल दो। यही चीज हुई थी टाटा में, यही चीज हुई थी इंफोसिस में, और थोड़े टाइम पहले यही चीज हुई थी फ्लिपकार्ट में भी। फ्लिपकार्ट के सीईओ को हटाया गया था, चेंज किया गया था, वापस उसको बनाया गया, तो काफी सारे चेंजेस होते रहते हैं। These are actual cases. अगर आप थोड़ा सा ऑब्जर्वेंट हो, आप थोड़ी सी चीजों को ऑब्जर्व करते हो, ऑब्जर्व करते हो, तो आप बहुत इजीली ऐसे सारे क्वेश्चंस को बहुत प्यार से कर सकते हो बिना किसी टेंशन के, है ना। आ जाओ नेक्स्ट केस पे भाई, नेक्स्ट केस पे आ जाओ, बड़ा इंटरेस्टिंग केस है। नेक्स्ट केस देखो क्या कह रहा है। नेक्स्ट केस जो है, Om Chaudhary was one of the supervisor of fire and, ये पूरा पढ़ो भाई, पूरा पढ़ो पहले फटाफट से, फिर मैं एक्सप्लेन करूंगा, फिर हम इसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे। ऐसा नहीं है कि भाई आप सॉल्यूशन देखे जा रहे हो बस, फिर आपका इंप्रूवमेंट नहीं होगा। धीरे धीरे अपनी Decision Making लगानी, इंप्लीमेंट करनी स्टार्ट कर दो कि हाँ इस क्वेश्चन में ये होगा, इस क्वेश्चन में ये होगा, इस क्वेश्चन में ये होगा, है ना। अब आओ फटाफट से, वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि ओम चौधरी जो है वो एक सुपरवाइजर था इस डिपार्टमेंट में, किस डिपार्टमेंट में, फायर एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट में, इस कंपनी में, मकसूद टेक्सटाइल मिल्स में। वो कजन था, किसका कजन था, मिस्टर भिवानी का कजन था, जो जनरल मैनेजर था पर्सनल डिपार्टमेंट। पर्सनल डिपार्टमेंट वो होता है जो भाई सारे पर्सनल रिलेटेड इशू, मतलब हायरिंग, सैलरी वगैरह डिसाइड करता है। तो कंपनी में भाई ये बातें होती थी कि जो ओम है, ओम को नौकरी इसीलिए मिली है क्योंकि उसका कजन जो है वो भाई काफी हाई पोजीशन में था और उसने उसकी नौकरी लगवा दी। बहुत बार ऐसा होता है, आपने देखा भी होगा कुछ कंपनीज में आपका अगर कोई रिलेटिव है काफी हायर पोजीशन पे है तो भाई उसकी रेफरेंस है आपको सेलेक्ट कर लिया जाता है। तो ये बड़ी नॉर्मल सी चीज है। लेकिन, लेकिन एक चीज और दे रखी है, जो ओम था वो मेटिकुलस अपनी परफॉर्मेंस था, मतलब बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस करता था और कभी भी किसी को कोई रीजन नहीं दिया कंप्लेन करने के लिए। इट वॉज ऑल्सो नोन कि भाई ओम जो है वो किसी से ज्यादा बात नहीं करता था और अपने से काम से काम मतलब रखता था, अपनी ड्यूटी से मतलब रखता था। ये आपको कॉन्टेक्स्ट सेट कर दिया है।
उसके बाद भाई आपको बोला हुआ है जितने भी फायर एंड सेफ्टी के सुपरवाइजर थे वो रिपोर्ट किसे करते थे, वो रिपोर्ट करते थे रविंद्र रविंद्र को, जो उस उन सुपरवाइजर्स का हेड था, शॉप फ्लोर का मैनेजर था। शॉप फ्लोर बेसिकली होता है भाई एक डिपार्टमेंट का हेड, आप इस तरह से समझ लो इस बात को। फिर वो बोल रहा है कि भाई जो पूरी मिल थी वो तीन शिफ्ट में काम करती थी और रविंद्र जो था वो एलोकेट करता था कभी मॉर्निंग की, आफ्टरनून की और नाइट की, और भाई सबको प्रेजेंट होना होता था। ये देखा गया इस कंपनी में, नोटिस किया गया जो ओम था उसको भाई नाइट शिफ्ट ज्यादा मिलती। देखो नाइट शिफ्ट में कोई काम नहीं करना चाहता क्योंकि भाई आपका पूरा स्लीपिंग पैटर्न बिगड़ जाता है, उसको ज्यादा मिलती थी। लेकिन ओम ने कभी भी क्वेश्चन रेज नहीं करा, जबकि ये पता था कि अगर कोई और होता जिसे इतनी बार नाइट शिफ्ट मिलती तो वही रविंद्र के साथ नेगोशिएट करता, वो सुपरवाइजर कहता यार मुझे पिछली बार भी नाइट मिली थी, इस बार मुझे डे दे दो ताकि भाई मैं अपने घर जाके अच्छे से अपनी फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंड कर पाऊँ, ठीक है। और भाई साथ में ये बोला गया कि नाइट शिफ्ट के दौरान जो भाई रात को जगे रहना और भाई मेंटली अलर्ट रहना कुछ चैलेंज हुआ करता था सुपरवाइजर के लिए। अब भाई ऑफ लेट रविंद्र ने ऑब्जर्व करा कि जो ओम था वो भाई बिल्कुल इनडिफरेंट था इन चीजों से। उसने बोला भाई, उसने चेक किया भाई कुछ काम में, जैसे ओम था वो अपने कैबिन से एब्सेंट था, ठीक है। फिर भाई उसने अदर से सुना कि ओम जो है वो भाई दूसरे फ्लोर पे घूमता रहता था, अपने डिपार्टमेंट में नहीं रहता था। तो एक दिन रविंद्र ने उसको कॉल करा और ओम को भाई समझाया अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, बिल्कुल सही करा। एज अ मैनेजर आपका काम यही होता है कि आप भाई अगर कोई एम्प्लॉय दिख रहा है जो काम में ध्यान नहीं लगा रहा तो आप भाई उसे समझाओ और उसको रिमाइंड करो कि भाई तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। और ओम ने भी ओम ने भी बहुत अच्छे से रिस्पॉन्ड किया, उसने बिल्कुल भी रविंद्र से आर्ग्यू नहीं किया और उसने प्रॉमिस किया कि आज के बाद वो अपनी ड्यूटी में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने देगा, ठीक है। यही चीज हो रही थी। और जो गलत हुआ यहाँ पे वो ये हुआ कि जो रविंदर था उसने भाई मिस्टर भिवानी को भी इस बारे में बता दिया कि भाई आपका जो रेफरेंस है वो रेफरेंस जो है भाई वो तो काम नहीं करता और ऐसे ऐसा है, और उसने पर्सनल बेसिस पे सब कुछ बता दिया, ठीक है। और उससे बोला कि भाई आप भी उसे समझाओ। तो मिस्टर भिवानी ने ओम को भी अपने ऑफिस में बुलाया और उससे पर्सनल बेसिस पे समझाया कि बेटा तुम आए हो, ठीक है, मेरी भी रेपुटेशन स्टेक पे है, तुम काम करो अच्छे से करो, ठीक है। और उन्हें बोला कि बिकॉज हम फैमिली रिलेशन में तो लोग हम पे ज्यादा ध्यान रखेंगे कि तुम मेरी वजह से यहाँ पे आए हो, मैंने तुम्हारी सेटिंग करवाई है। और ओम ने ओम ने भी भाई प्रॉमिस किया कि आगे से अच्छा काम करेगा और साथ में उसने प्रूव भी किया क्योंकि soon his performance became a model supervisor, मतलब उसने इतना अच्छा काम करा कि एक आइडल इंसान जितना काम करता है। उसने भाई उसने देखा कि वो भाई अपनी ऑफिशियल ड्यूटी से बाहर आके एम्प्लॉयज की एक एक प्रॉब्लम को सॉल्व करता था इंडिविजुअल लेवल पे जाके। तो एक वो भाई एक बहुत अच्छी उसने इमेज बना ली कि भाई मैं सबसे अच्छा काम करता हूँ। तीन महीने तक देखो, आफ्टर थ्री मंथ लेटर, इसका मतलब तीन महीने तक वो एक मॉडल सुपरवाइजर की तरह काम कर रहा था। और एक बार क्या हुआ, वो भाई रविंद्र जो था वो ऐसे ही राउंड पे आया, चेक करने आया और उसने देखा कि भाई जो ओम है वो अपने कंप्यूटर पे सॉलिटेयर खेल रहा है और उसने बिना कुछ सुने बिना कुछ बात करे उसको फायर कर दिया। और नेक्स्ट डे भिवानी ने रविंद्र को बुलाया और पूछा कि आपने ऐसे कैसे किसी को फायर कर दिया। तो उसने ओम के डिसमिसल बोला कि reconsider the dismissal. He suggested that Mr. Ravinder should reconsider Om's dismissal लेकिन उसने ओम ने बोला कि भाई this decision has already been made, there will be no turning back, replied Ravinder. Ravinder ने गुस्से में बोला कि अभी डिसीजन में चेंज नहीं हो सकता। ये पूरा केस आपके सामने दिया हुआ है, हमें देखना है कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। बहुत ही ट्रिकी पैसेज है, one of the finest question बनता है यहाँ पे कि आप ऐसी सिचुएशन में क्या करते, ठीक है। अब देखो पहले क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कहना है, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। The option below which game population and justification therefore given it which can be termed as the best option. आपको भाई कुछ दिया हुआ है, आपको करना क्या, आपको सेम वही करना है जो मैंने आपको पहले दे रखा है। पॉज करना है, पॉज करने के बाद ही आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। अब देखो भाई सबसे पहले वो क्या कर रहा है, the option below give combination of possible root cause of the problem and the justification thereof, given the details in the case, इनमें से कौन सा बेस्ट है, ठीक है। अब देखते हैं, सबसे पहले हमें, हमें अपना तरीका पता है भाई, हमें तो एलिमिनेशन मेथड यूज करना है। सबसे पहले क्या कह रहा है, हायरिंग ऑफ ओम, और रीजन क्या दे रहा है, that ensured Om was partially casual towards his attitude या ड्यूटीज, कि क्या ये एक चीज है जो सेट हो रही है भाई, इसमें ये गलत दिया हुआ है। परपेचुअलिटी का मतलब होता है कॉन्टिन्यूअसली, लेकिन हमें दे रखा है वो एक या दो बार ही बस गलत हुआ था, अपनी ड्यूटी को छोड़ के गया था, ऐसा नहीं था कि वो डेली गायब हो जाता था, तो ये ऑप्शन मेरा गलत हो गया। सेकंड वाला देखते हैं, Om favouring to work during night shift, reason absence of Ravinder could ensure Om could relax. ऐसा कहीं नहीं दिया होगा भाई, उसने कहीं भी क्या बोला था कि मुझे भाई मॉर्निंग में काम नहीं करना या नाइट में काम नहीं करना, उसने कभी नहीं बोला ऐसा कुछ। और रविंदर ने भाई उसको ज्यादा काम दिया था रात में, जबकि, जबकि बोला गया है कि रात में अवेक रहना चैलेंज था, तब भी रविंदर ओम को ज्यादा काम देता था रात के अंदर। और ये जो है ये स्टेटमेंट बिल्कुल बुरी तरह से गलत हो गया। इसका मतलब ये जो है वो बायसनेस जो है वो बायसनेस रविंदर की शो कर रहा है ओम के खिलाफ, जबकि ओम ने कभी नहीं बोला कि मुझे नाइट में काम दे दो, ऐसा उसने कभी नहीं बोला, वो तो कभी क्वेश्चन ही नहीं करता था, काउंटर ही नहीं करता था। थर्ड वाले पे आते हैं बच्चों, थर्ड वाला क्या कह रहा है, Ravinder biasness against Om, Ravinder had been assigning too many night shift to Om while other supervisors he was lenient. ये एक चलो एक पॉइंट है जो हमें कहीं ना कहीं समझ में आता है, लेकिन क्या 100% रविंदर बायस था क्या ओम के खिलाफ? देखो रविंदर ने ये बोला था, मतलब जो पैसेज में दिया हुआ है कि भाई नाइट शिफ्ट किसी को मिल जाती थी तो वो रिक्वेस्ट करता था और मॉर्निंग की ले लेते थे लोग, तो अगर वो मॉर्निंग की ले लेता इसका मतलब किसी और को नाइट की मिलती थी, वो ओम को मिल जाती थी। और ओम ने कभी क्वेश्चन नहीं किया, ओम ने क्या कभी ऐसा किया था कि कभी क्या पैसेज में ऐसा दे रखा है अभी रीड करना कि भाई बाकी जब सुपरवाइजर आते थे तो तो रविंदर उनको डे की दे देता था, लेकिन ओम को नहीं देता था। नहीं, ऐसा नहीं लिखा हुआ। ऐसा इसलिए नहीं लिखा हुआ क्योंकि रविंदर जो था वो ओम के अगेंस्ट बायस नहीं था। भाई हो सकता है इनडायरेक्टली उसको ज्यादा मिल गई हो, और ओम ने कभी ऐसा नहीं कहा कि उसको जाके बोलो कि यार मुझे सर इस बार मॉर्निंग की दे दो, तो रविंदर ने मना कर दिया। अगर मना कर दिया होता तो वो बायस होता, लेकिन ओम जो है वो कभी क्वेश्चन ही नहीं करता था, तो रविंदर को लगा होगा कि ठीक है इसे भाई अपना काम सही लग रहा है, तो उसने कभी इस बारे में ज्यादा सोचा भी नहीं। तो ये एक पॉइंट थोड़ा सा सही है, लेकिन क्या आगे को हमें इससे बेटर मिल सकता है वो देख लेते हैं। फोर्थ वाला देखते हैं, Ravinder jumping to conclusion, reason he should have investigated whether Om has carried out his duties. ये भी एक कहीं ना कहीं सही है, ये सही है।
क्यों सही है? क्योंकि भाई ओम को उसने बस फायर कर दिया ये देख के कि वो भाई कंप्यूटर पे सॉलिटेयर खेल रहा है। हो सकता है उससे पहले वो दस घंटे काम कर रहा हो, हो सकता है उससे पहले वो पिछले तीन महीने से बहुत अच्छे से काम कर रहा था जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो भाई ये कंक्लूजन में पहुंचना जो था वो इसकी प्रॉब्लम थी और इसका जस्टिफिकेशन ये हमें दिया हुआ है, ठीक है। ई दिया हुआ है Ravindra firing of Om, reason it led to clashes between Bhiwani and this. नहीं ये तो कहीं नहीं है भाई, ये माइनर इशू था। भिवानी और रविंद्र में ऐसा तो नहीं है ना कि हाथापाई हो गई, वो तो एक वर्बल कम्युनिकेशन चल रहा था, हाथापाई तो कोई हुई नहीं थी, तो इसलिए ये भी जो है वो गलत है, ठीक है। अब बच्चा सी और डी, सी और डी में से अगर आप देखोगे तो ज्यादा एक्यूरेट जो है वो डी है, ज्यादा एक्यूरेट डी है। सी भी सही है लेकिन सी जो है वो इनडायरेक्टली सही है, बायसनेस लिखा नहीं हुआ है, हम तो ये ऑब्जर्व कर रहे हैं, एजम्पशन लगा रहे हैं कि हाँ ऐसा हुआ होगा, लेकिन डी वाला जो है वो तो दिया हुआ है भाई, एब्सोल्यूट दिया हुआ है कि वो भाई कंक्लूजन में एक सेकंड में पहुंच गया, उसने उसी टाइम उसी टाइम उसे फायर कर दिया। तो सी और डी जो दोनों ग्रे एरियाज हैं, डी वाला जो है वो ज्यादा ग्रे एरिया है, तो मैं इसे टिक करूंगा, ये मेरे लिए अप्रोप्रिएट आंसर बन गया, ठीक है बच्चों। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the detail of the entire episode have become common knowledge among all the employees of the company, out of the possible which one present the best way to resolve. अब देखो भाई ये एक एक्चुअल क्वेश्चन है जो आप अपने रियल लाइफ प्रॉब्लम में फेस करोगे। अगर आपने इसका आंसर सही दे दिया, अगर आपने इसका आंसर सही दे दिया तो हंड्रेड परसेंट आपको Decision making समझ में आ गई। तो दो मिनट लगाओ इस क्वेश्चन को, लगाओ पांच बार ऑप्शन को रीड करो, फिर अपना दिमाग लगाओ, फिर आंसर को टिक करो, तब भी आपका गलत आएगा, ठीक है। तो आओ देखते हैं क्या आंसर होगा। अब वो ये कह रहा है कि ये पूरा का पूरा एपिसोड जो था ना वो सबको पता चल गया था, सारे एम्प्लॉइज को पता चल गया था। अब ये बोला गया है कि टॉप मैनेजमेंट ऐसा क्या करे कि पूरी की पूरी ऑर्गेनाइजेशन को बेनिफिट हो। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, to benefit the organisation as a whole. अब देखो पहला क्या है, रिवोक कर दो रविंद्र के ऑर्डर को, रविंद्र के ऑर्डर को रिवोक कर दो और भाई कम्युनिकेट कर दो बाकियों से कि ऐसे पनिशमेंट नहीं मिलनी चाहिए छोटी छोटी गलतियों पे। दूसरा दिया है कि ओम को वापस बुलाया जाए, उससे क्लैरिफिकेशन माना जाए और बाद में बोल दिया जाए कि ओम ने क्योंकि क्लैरिफाई कर दिया है तो इसलिए ऑर्डर को वापस ले लिया गया है। तीसरा बोला जाए कि रविंद्र के ऑर्डर को वॉइड डिक्लेयर कर दो और भाई एक डिसिप्लिनरी ऑफ प्रोसेस स्टार्ट कर दो रविंद्र के अगेंस्ट में। चौथा है ask feedback from other employees और भाई ओम की परफॉर्मेंस के बारे में पूछा जाए, ठीक है, और परफॉर्मेंस पूछा जाए और बाद में भाई इस, क्योंकि भाई सब लोग बोलेंगे कि ओम ने तो बहुत अच्छा काम किया था क्योंकि उसमें लिखा हुआ है कि भाई वो अपनी ऑफिशियल ड्यूटी से बाहर जाके काम अच्छा करता था, और उसको यूज करके रविंद्र के ऑर्डर को हटा दिया जाए। और पांचवा है take the feedback of other reference and supervisor, जो बाकी दो तीन सुपरवाइजर और थे जिनको भाई मॉर्निंग में मिलता था या नाइट में काम मिलता था, उनसे फीडबैक लो और ओम का जो बिहेवियर है वो समझो। बच्चों अब यहाँ पे ना यही आपके लिए चैलेंज है, पांचों के पांचों ऑप्शन सही है, मतलब पांचों के पांचों ग्रे आंसर्स हैं, एब्सोल्युटली करेक्ट हैं, कुछ भी कर सकते हैं आप इसमें से, लेकिन लेकिन यहां पे हमें बताना है बेस्ट वे जो टॉप मैनेजमेंट को करना चाहिए और साथ में इससे पूरी कंपनी, पूरी ऑर्गेनाइजेशन का बेनिफिट हो। देखो अब यहां पे ये चीज कैच करने वाली बात थी, अगर फर्स्ट वाला होगा या थर्ड वाला होगा तो भाई जो वहां पे एम्प्लॉइज है ना, उन इंप्लॉइज का भरोसा खत्म हो जाएगा रविंदर से, या फिर कोई भी और सीनियर होगा, फिर हर कोई किसी से भी फालतू बोलेगा। आप समझो वो अथॉरिटी जो है, वो अथॉरिटी जो है उसको आप खत्म कर दोगे, अंडरमाइन हो जाएगी रविंदर की अथॉरिटी। और भाई जो लोग हैं वो बार बार बातें करेंगे कि यहाँ पे यार ये एक्शन गलत हो रहा है, ये जो मैनेजर है इनको तो कुछ आता ही नहीं, पिछला वाला मैनेजर याद है। फिर लोग अपने जो एम्प्लॉइज होंगे वो एम्प्लॉय ऐसे बोलेंगे अपने मैनेजर से, अपने बॉस से, भाई तुझे पता है रविंदर के साथ क्या हुआ था, तो रविंदर का ऑर्डर रिवोक हो गया था, तेरा भी हो जाएगा, तुम इससे फालतू बोला तो। वो एक अथॉरिटी वाली बात खत्म हो जाएगी। भाई अगर एक टीचर और स्टूडेंट है और टीचर मान लो प्रिंसिपल आके टीचर को ही कुछ बोल दे तो भाई बच्चे एकदम ऐसे हो जाते हैं कि हम ही सही हैं, फिर वो टीचर की कभी रिस्पेक्ट नहीं करते। समझ रहे हो बात? वही चीज यहाँ पे है। तो इसका मतलब ए और सी जो है वो बेनिफिट नहीं करेगा ऑर्गेनाइजेशन को कहीं से कहीं तक, ठीक है। अच्छा बच्चों, अब यार एक बात समझो, फिफ्थ वाला जो है, फिफ्थ वाला भी कहीं ना कहीं जो है वो इसकी ऑथराइट जो अथॉरिटी है वो अंडरमाइन कर रहा है कि नहीं कर रहा। मानो एक टीचर आ रहा है और एक बच्चों में लड़ाई हो गई और प्रिंसिपल आके बच्चों से पूछ रहा है कि बताओ टीचर के बारे में क्या है, तो इसका मतलब उस टीचर की तो कोई बात की वैल्यू ही नहीं रही ना, वो बात की वैल्यू ही नहीं रही, इसीलिए बच्चों से पूछा जा रहा है, तो ये भी गलत है आंसर, ठीक है। और भाई ये सिमिलरली डी भी गलत है। हाँ बी वाला जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। क्यों करेक्ट है? हमने भाई जिस बच्चे से लड़ाई हुई थी, मान लो एक टीचर है और बच्चों में लड़ाई हो गई, टीचर को, टीचर ने और स्टूडेंट बीच में कुछ आर्गुमेंट हो गया और टीचर ने स्टूडेंट को क्लास से बाहर निकाल दिया, ठीक है। अब अब आप खुद सोचो, अब आप एक बात सोचना, इस क्वेश्चन को इस तरह से समझना कि टीचर ने स्टूडेंट को बाहर निकाल दिया, प्रिंसिपल आता है और प्रिंसिपल टीचर को हटा देता है, वो भी गलत है। भाई बच्चे समझेंगे यार ये क्या है, यहाँ तो टीचर की कोई सुनी नहीं जाती, हम बच्चे तो भाई कुछ भी कर सकते हैं, वी आर द किंग, ठीक है। दूसरा ये है कि अगर आप बच्चों से फीडबैक ले रहे हो वो भी गलत है। लेकिन बच्चों अगर इस केस में आप सोचो एक बच्चे को पूछा गया कि भाई तेरी गलती क्या थी, बच्चे ने अपने आप को एक्सप्लेन किया, उसके बाद प्रिंसिपल ने उसे क्लास में भेज दिया वार्निंग देके, तो अब क्या हुआ, अब टीचर की बात भी रह गई और बच्चे की बात भी रह गई। बच्चा कहेगा भाई मेरा क्लैरिफिकेशन लिया गया था और भाई मुझे कंपनी वापस लाया गया तो मेरी भाई रिस्पेक्ट है। और भाई टीचर की बात को तो काटा ही नहीं गया ना, प्रिंसिपल ने उस बच्चे से क्लैरिफिकेशन ले ली और उस बच्चे को बोल दिया कि भाई हाँ तेरी बात मुझे समझ में आ गई, तू क्लास में जा। तो टीचर की अथॉरिटी की अथॉरिटी भी रह गई और बच्चा जो था वो क्लास में आ भी गया। तो this is the best possible answer in this case. समझ में आया? काफी ट्रिकी क्वेश्चन था ये, काफी लोगों का गलत हुआ था जिस टाइम ये क्वेश्चन आया था पेपर में। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है ये देखो, out of the option below which one summarizes from the learning from the solitaire incident. भाई जो गेम खेल रहा था उससे क्या लर्निंग होती है इस पूरे के पूरे क्वेश्चन में। सबसे पहला, manager often do not take responsibility towards training junior. क्या ये बात कहीं दी हुई है, ट्रेनिंग की बात हुई है पूरे पैसेज में? बताओ, खुद ही बताओ, नहीं हुई, इसे एलिमिनेट करो। सेकंड पे आओ, people tend to become relax during night shift and require surprise check to keep them on their toes. ये हाँ कहीं ना कहीं करेक्ट लग रहा है, ये करेक्ट लग रहा है, हाँ हो सकता है आंसर बिल्कुल सही है। थर्ड पे आते हैं, certain roles would have different ways of carrying out their duties. बिल्कुल भाई ये भी सही लग रहा है, ये भी सही क्यों लग रहा है भाई, हो सकता है सर्टेन रोल, भाई आप देखो जो ओम था क्या वो वर्कर था? वो वर्कर नहीं था, वो कौन था? वो सुपरवाइजर था। सुपरवाइजर का काम क्या होता है? सुपरवाइजर का काम होता है सुपरवाइज करना, ठीक है। ये काम नहीं होता कि वो भाई बार बार जाके बैठे। तो अगर वो थोड़ी देर सॉलिटेयर खेल भी लिया तो इस ओके, बिकॉज उसका काम सुपरविजन है, उसका काम परफॉर्मेंस करना नहीं है। वो तो ये देख रहा है कि मैं वर्कर सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। हो सकता है उसने काम दे दिया हो और वो लोग सही से काम कर रहे हो। चौथा देखते हैं, having relative in the same problem, having relative in the same organisation can be a source of potential problem. हाँ ये हो सकता है, लेकिन क्या ये सॉलिटेयर इंसिडेंट से पता चला था? नहीं, ये सॉलिटेयर इंसिडेंट से नहीं पता चला था। फिर फिफ्थ देखते हैं, फिफ्थ वाला पॉइंट क्या कह रहे हैं? फिफ्थ वाला पॉइंट कह रहा है manager tend to allocate silent people to different places. तो क्या ये बात कहीं से समझ में आ रही है? ये तो भाई बिल्कुल वेक है, ये कहीं से पॉइंट नहीं है कि भाई साइलेंट पीपल को कहीं खड़ा करो। अब भाई बचा बी और सी, बी और सी में से कौन सा सही है ये देखते हैं। बी वाला अगर आप देखोगे तो वो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं थोड़ा सा नेगेटिव है। थोड़ा सा नेगेटिव इसलिए है क्योंकि अगर ये दिया होता, अगर क्वेश्चन में ये दिया होता कि ओम जो है ना, ओम अपना ड्यूटी सही से नहीं कर रहा, तो तो भाई सरप्राइज चेक करो। अगर कोई बच्चा पढ़ नहीं रहा तो भाई पढ़ नहीं रहा तो आप देखो कि वो भाई रूम में जाके पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा, ठीक है। लेकिन मान लो आपको ये दिया हुआ कि तीन बच्चे, तीन महीने से वो बच्चा हर दिन पढ़ रहा है डेली आठ घंटे, तो क्या रूम में जाके चेक करने की जरूरत है? आप खुद बताओ। नहीं है, क्योंकि आपको पता है तीन महीने से वो अच्छे से पढ़ रहा है। सेम चीज यहाँ पे है, वो तीन महीने से अच्छे से काम कर रहा है। अगर दिया होता कि भाई वो बीच बीच में गायब हो जाता है, अब काम नहीं करता, अभी भी वो इतना वार्न करने के बाद भी वो भाग जाता है, तो मैं ये कहता हाँ ये सही है, बट ऐसा है ही नहीं। तो इसका मतलब ये है certain roles have different way of carrying out duties. कुछ बच्चे ऐसे होते हैं भाई जो लिख लिख के पढ़ते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बोल बोल के पढ़ते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो सोफा पे पढ़ते हैं। वही चीज यहाँ पे है, अलग अलग ड्यूटी का अलग अलग रोल है। तो भाई सुपरवाइजर का रोल था, सुपरवाइजर का रोल काम करना नहीं था, सुपरवाइज करना था। और उसने लगा होगा कि भाई वर्कर जो है वो काम सही से कर रहे होंगे, तो उसने क्या करा, वो थोड़ी देर सॉलिटेयर खेलने लगा। और रात को भाई वो काम कर रहा है तो हो सकता है ऐसा ब्रेक, भाई आप रात को गाड़ी भी चलाते हो तो गाने चलाने के लिए, गाने चलाने के लिए बोलते हैं ना कि गाने चलाते रहो फिर गाड़ी चलाओ, क्यों? ताकि आपका जो दिमाग है वो एक्टिव रहे। हो सकता है वो इसलिए गेम खेल रहा हो ताकि उसे रिफ्रेशमेंट मिल जाए, ठीक है। तो अब गाने सुनना आपका पर्पस थोड़ी है, आपका पर्पस तो अपना काम करना है। आप गाड़ी चला रहे हो लेकिन आपको कोई बोले कि भाई तू गाने सुनना था तो भाई ये गलत है, ये गलत नहीं है। This is because so that you can perform your duty in an efficient manner. तो वही चीज यहाँ पे है, ठीक है। समझ में आई बात की नहीं आई? आओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है भाई? क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है of the options below which could have been a better response from Ravinder when he saw Om playing rather than by firing. Firing करने की जगह इनमें से क्या होता ये देखते हैं, ठीक है। कौन सा इसका बेस्ट आंसर यहाँ पे होता, फायर नहीं करता तो क्या करता ये देखते हैं। तो भाई हम सबसे पहले देखते हैं he should have clarified his authority to fire employees. सबसे पहले क्या ये बताता, मान लो भाई एक टीचर है वो चीटिंग करते हुए किसी को देख रहा है तो क्या बताएगा? तो ये कोई कॉन्फिडेंट मैनेजर नहीं है। इसका मतलब ये है कि भाई वो डर जाता है। भाई अगर मान लो टीचर है और एक टीचर बच्चे से कह रहा है भाई मैं टीचर हूँ, तो वही बच्चे कहेंगे हमें पता है तो टीचर है, तो वही चीज है। तो वही चीज है, अगर वो अथॉरिटी अपनी क्लैरिफाई कर रहा है इसका मतलब उसके बच्चे कोई इज्जत ही नहीं करते, ठीक है। वही चीज यहाँ पे अगर कोई बॉस बार बार इंप्लॉय के आगे ये कह रहा है मैं बॉस हूं, मैं बॉस हूं, तो भाई इसका मतलब उसको अपनी अथॉरिटी पे खुद ही डाउट है, वो खुद ही कॉन्फिडेंट नहीं है, इसलिए बार बार उस बात को बोल रहा है। तो ये तो एक गलत रिस्पॉन्स होता। सेकंड है कि मिस्टर भिवानी को इन्फॉर्म करो। भाई हर बात के लिए मिस्टर भिवानी को क्या इन्फॉर्म करना, वो एक सीनियर पोजीशन पे है, वो जो रिपोर्टिंग है वो ऐसा थोड़ी है कि रविंदर मिस्टर भिवानी को रिपोर्ट करता है, वो तो बस नोन है इसलिए बार बार रिपोर्ट कर रहा है, तो ये भी गलत है। This is not ideal response. Third क्या है? थर्ड है he should have asked employees of the shift regarding Om's performance of his duties. क्या ये सही होता कि आप आसपास वाले से पूछ रहे हो भाई बताओ ये सही कर रहा है कि नहीं कर रहा? ये भी कहीं ना कहीं सही नहीं है, मतलब कुछ प्रपोर्शन तो सही है, लेकिन देखते हैं क्या कोई और आंसर है कि जो सेटिस्फाई करता है। He should have checked if Om had done the duties और नॉट. ये एक आंसर में आ रहा है कि हाँ ये भी एक सही आंसर है। क्यों? क्यों मैं पहले चेक कर लेता ओम ने काम किया है कि नहीं किया, उसके बाद मैं उससे पूछता कि भाई तू सॉलिटेयर क्यों खेल रहा था। और पांचवा देखते हैं, he should have checked the production level if the shift if in the shift to see if he was required, कि वो रिक्वायर्ड था कि नहीं था। तो ठीक है यार, ये ठीक है, थोड़ा जनरल है बट इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो सी और डी मेरे पास तीन ऑप्शन निकल के आते, दो ऑप्शन बचते हैं। तो कौन सा ज्यादा बेटर है? ज्यादा बेटर है कि भाई वो खुद ही चेक करता ओम ने काम करा है कि नहीं करा, ये ज्यादा कॉन्फिडेंस रिगेन करता रादर देन किसी और से पूछने पे, फिर किसी और से पूछता, फिर किसी और से पूछता, नेक्स्ट टाइम फिर ऐसा कुछ इशू आता तो प्रॉब्लम होता। तो भाई मेरा आंसर ये है, ज्यादा एब्सोल्यूट करेक्ट आंसर, ज्यादा एक्यूरेट आंसर मेरा ये है। तो भाई करना आपको एलिमिनेशन से, एलिमिनेशन से नहीं करोगे तो दिक्कत आएगी, एलिमिनेशन से करोगे तो फटाफट से आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, आओ लास्ट केस स्टडी पे आज की। भाई मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? भाई ऐसे क्वेश्चन करते रहोगे तो मजा आ जाएगा आपको। तो ऐसे ही सारे क्वेश्चन करने हैं। अब मैं जो असाइनमेंट शेयर करूंगा वो भी आपको अच्छे से करना है। और आ जाओ इस केस पर, भाई पॉज करो, ये पढ़ो, ये भाई आपका बिजनेस पर्सपेक्टिव है। इतनी देर से हम जो क्वेश्चन कर रहे थे वो अलग अलग वे के कर रहे थे, ये बिल्कुल ही अलग है। ये आपको एक पूरा समझ लो बिजनेस सेटअप कराना है किसी को, ठीक है। तो फटाफट से पढ़ लो भाई, फटाफट से पढ़ लो। देखते हैं भाई क्या कह रहा है। ये कह रहा है शेखर करके बंदा है जो सिंगापुर से MBA करके आया है, होम टाउन अपने जमशेदपुर में। जमशेदपुर में पॉपुलेशन है दस लाख लोगों की, जहां पे जो one of the highest capital per income है, ठीक है भाई। पॉपुलेशन जो है, पॉपुलेशन पर कैपिटल इनकम क्या होता है भाई, total income upon total population आप कर देते हो, तो भाई यहाँ की per capital income one of the highest है। शेखर को म्यूजिक बहुत पसंद है और वो एक दिन अपना गाना सुन रहा था जिसके दिमाग में आया कि भाई क्या मैं बिजनेस को पैशन बना सकता हूँ और पैशन से बिजनेस कर सकता हूँ। तो उसने थोड़े दिन बाद कोइंसिडेंटली ये देखा कि भाई फ्रेंचाइजी आ रही है और उस फ्रेंचाइजी में है क्या, क्योंकि भाई जमशेदपुर में एक भी म्यूजिक आउटलेट अच्छा नहीं था। और उसने कहा कि भाई यहाँ के लोग अच्छा क्वालिटी ले सकते हैं, अच्छी वैरायटी ले सकते हैं, क्योंकि भाई यहाँ के लोगों की पर कैपिटा इनकम अच्छी है। तो उसने कहा कि क्या मैं ऐसा बिजनेस करूं। तो एक कंपनी थी म्यूजिक वर्ल्ड करके, जिसने भाई कहा था कि फ्रेंचाइजी ले लो। फ्रेंचाइजी ये होता है कि भाई बड़े बड़े ब्रांड होते हैं, आप फ्रेंचाइजी लेके खोलते हो, जैसे मैकडोनल्ड हो गया, डोमिनोज हो गया। वैसे म्यूजिक वर्ल्ड था, वो अपनी फ्रेंचाइजी दे रहा था, लेकिन उसकी कंडीशन थी कि बारह सौ स्क्वायर फुट का आपको स्पेस चाहिए और तीस लाख का इन्वेस्टमेंट चाहिए। प्रॉफिट जो होते हैं वो थ्री टू सेवन में शेयर होते हैं, मतलब हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट है तो तीस रुपए म्यूजिक वर्ल्ड लेता, सत्तर रुपए जो थे वो शेखर को मिल जाते। तो भाई शेखर को काफी अच्छा लगा ये आइडिया। उसने बस ये सोचा कि तीस लाख रुपए क्या बहुत ज्यादा अमाउंट है क्या, उसके बाद पूरा अमाउंट नहीं था और साथ में उसने सोचा था कि वो बैंक से बोरो कर लेगा, तो उसको कोई टेंशन नहीं थी, उसने पैसे की कोई प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि वो बैंक से बोरो करने की बात कर चुका था और थोड़ा बहुत अमाउंट उसके पास खुद भी था। बात आई थी कि he made inquiries with other franchise, जो अदर फ्रेंचाइजी थी जैसे पटना और रांची में जहां पे सिमिलर फुटबॉल था, उनसे वहां पे बात करी और उनसे बात करने के बाद उनसे बात करने के बाद उसको रियलाइज हुआ कि भाई मैं ठीक लग रहा है आइडिया। उसने फ्रेंचाइजी जो पटना वाली थी उससे बात करी तो उसे लगा कि भाई एक दो लाख रुपए महीने कमा रहा है और प्रॉफिट मार्जिन जो है वो पच्चीस से तीस परसेंट है। वो इस बात से सेटिस्फाइड हो गया और शेखर ने सोचा मैं बिजनेस करूंगा। अब भाई सबसे बड़ी बात आई यहाँ पे, इसके बाद जो होता है केस स्टार्ट होता है। उसने इस जगह देखनी स्टार्ट करी, भाई कौन सी जगह मुझे जगह लेनी चाहिए। जमशेदपुर में तीन मेजर मेजर जगह थी, बिष्टुपुर, साकची और सोनारी। तीनों की तीनों इंटरकनेक्टेड थी गुड रोड से, मतलब ऐसे कोई नहीं कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम। बिष्टुपुर जो था वो बिजनेस एरिया था और यहाँ पे जो थे हाई एंड फॉर्मेट आते थे, मतलब जो हाई एंड रिटेल फॉर्मेट, जो अपर क्लास थे, अपर क्लास या हायर अपर क्लास, वो लोग आते थे यहाँ पे, middle class, higher middle class, ठीक है, यहाँ पे शॉपिंग करने आते थे और एजुकेशन हब भी था ये सिटी का। दूसरे हैंड पे साकची जो था वो lower middle class business area था और सोनारी जो था वहां पे रेजिडेंशियल पॉपुलेशन रहती थी। अब शेखर जो था वो बिष्टुपुर सेलेक्ट करने के मूड में था क्योंकि बिष्टुपुर में भाई हाई एंड के लोग आते थे, लेकिन, लेकिन भाई वहां पे उसके सामने प्रॉब्लम आ गई। प्रॉब्लम क्या आ गई भाई, बिष्टुपुर में एक तो जगह नहीं मिल रही थी और बिकॉज क्योंकि वो इतना ज्यादा पॉपुलर था, वहां पे हाई एंड लोग आते ही आते थे और एजुकेशन हब था, तो इसीलिए वहां पे भाई तीस चालीस रुपए पर स्क्वायर फीट की वहां पे रेंट देना पड़ता। जबकि साकची और सोनारी में जो रेंट था वो बिल्कुल हाफ था, फिफ्टीन से ट्वेंटी रुपीज, मतलब हाफ था। अगर यहाँ पे एक लाख का रेंट दे रहा है, यहाँ पचास हजार का ही जा रहा है। साथ में शेखर का एक फ्रेंड था साकची में जो रहता था, उसने बोला कि भाई बड़े-बड़े जो ब्रांड है वो यहाँ पे साकची में इस समय खुल रहे हैं and it seemed to be fastest growing market in Jamshedpur. Jamshedpur का आज के डेट में सबसे प्रीमियम है। जैसे आप ये समझ लो कि जैसे गुड़गांव है, गुड़गांव भाई एकदम कॉर्पोरेट के लिए बन चुका है, चंडीगढ़ में अब बन रहा है, तो वही वाला सीन था कि भाई आज के डेट में कॉर्पोरेट के लिए जो हो रहा है सीन वो यहाँ पे हमें दिखाया गया है with highest ratio of teenager. और टीनेजर जैसे हमने यहाँ पे दिखाया था कि भाई यहाँ पे एजुकेशन हब था बिष्टुपुर में, वैसे ही साकची में भी अब हाईएस्ट रेशियो आ रहे हैं। बट शेखर जो था वो कहता था भाई यार साकची में नहीं जाऊंगा, इमेज खराब हो जाएगी, और वो चाहता था भाई बिष्टुपुर के क्राउड को लोकेट करना। अब जो प्रॉब्लम आ रही थी वो आ रही थी high real estate prices and low assessment of Sakchi market. दो प्रॉब्लम थी, एक तो ये प्रॉब्लम थी कि भाई बिष्टुपुर में रियल एस्टेट प्राइसेस बहुत हाई थे, और दूसरा ये प्रॉब्लम था कि साकची मार्केट में कितना पोटेंशियल है ये शेखर को पता नहीं था। अब आपको हेल्प करनी है शेखर की कि भाई क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो इसने क्या करा, इसने भाई गाड़ी ली और गाड़ी लेके चलने लगा और सोचने लगा अब मैं क्या करूं क्या ना करूं। तो अब आपको बताना है क्या करना है या क्या नहीं करना। आओ फर्स्ट क्वेश्चन पर फटाफट से। पहला क्वेश्चन है how best should Shekhar resolve his confusion. जो कंफ्यूजन है कि बिष्टुपुर में जाऊं या साकची में जाऊं। अब देखो कंफ्यूजन दो ही जगह रह गया, बिष्टुपुर और साकची। अब आपको बताना है भाई क्या करना चाहिए शेखर को। शेखर के सामने पहला क्वेश्चन है by investing in the franchise. Franchise में इन्वेस्ट करना चाहिए। अब फ्रेंचाइजी में इन्वेस्ट तो कर देंगे लेकिन पता तो चले उसका कंफ्यूजन क्या, इन्वेस्ट करने से कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। इन्वेस्ट करने के लिए तो वह तैयार है लेकिन कंफ्यूजन है, तो ये तो वेग है option. Do not invest in the franchise and look for a brand name. क्या ये कंफ्यूजन है उसको? ये भी कंफ्यूजन नहीं है, गलत है। Go back to the Singapore and start to find the drivers and potential. अब सिंगापुर जाने की तो बात ही नहीं कर रहा ना, सिंगापुर तो वेग है। सिंगापुर अगर चला जाएगा तो वहां से इसका कंफ्यूजन कैसे दूर होगा? क्वेश्चन कह रहा है कंफ्यूजन दूर करो, ये कह रहा है सिंगापुर चले जाओ, तो गलत है कहीं नहीं है। चौथा है do a Further in depth study to find the drivers and potential of the business, ये समझ में आ रहा है। कंफ्यूजन उसके सामने यही तो है कि साक्षी में जो है पोटेंशियल है कि नहीं है, वो चीज यहाँ पे चेक कर सकता है। पांचवा है approach another music company for setting up a franchise, वो तो वही वाली बात हो गई ना, जो सेकंड वाला है वही ई वाला है, तो ये भी गलत है, ये वाली कंफ्यूजन। तो आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया D, do a further in depth study, और स्टडी कर भाई, रिसर्च कर, वहां पे जाके लोगों से मिल, वहां पे जो ब्रांड खुले हुए हैं उन ब्रांड पे जाके बात कर कि भाई फुटबॉल आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो आपको बेटर पिक्चर मिलेगी कि भाई साक्षी में खोलना चाहिए या बिस्तुपुर में खोलना चाहिए। तो मेरा आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया डी। यहाँ पे आप देखो शेखर को बिजनेस सेट करा रहे हो, यहाँ एथिकल डायलेमा नहीं है, this is a business perception case study, यहाँ पे आपको पूरा का पूरा मैनेजरियल रोल लेना है, ठीक है। आओ क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू है, सपोज करो कि सेल पटना की and Bistupur is likely to be same, how many years, कितने सालों में भाई वो अपना का सारा इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट कवर कर लेगा। इन्वेस्टमेंट कितने का है बच्चों, तीस लाख का इन्वेस्टमेंट है जो शेखर करेगा, ठीक है। अब एक बात बताओ, एक बात ये बताओ कि जो रेंट है वो बिस्तुपुर का कितना पड़ेगा भाई, बारह सौ स्क्वायर फुट है, चालीस रुपए के आसपास है या तीस है, तो भाई लगभग लगभग जो पड़ेगा वो हम एवरेज ले लेते हैं तीस और चालीस का, तीस और चालीस का तो भाई एवरेज पड़ेगा फोर्टी टू थाउजेंड का रेंट पड़ेगा नहीं पड़ेगा बिस्तुपुर में। और सेल्स जो है वो बिल्कुल सेम है, पटना में सेल्स एक से दो लाख होती है, फिर से एवरेज ले लो one point five lakh, one point five lakh ले लो, और जो प्रॉफिट मार्जिन है वो ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट है, तो भाई इसका भी एवरेज ले लो ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव। अगर आपको कभी रेंज दे रखी होती है ना तो रेंज का एवरेज ले लो, तो भाई पच्चीस से तीस परसेंट प्रॉफिट मतलब साढ़े सत्ताईस परसेंट प्रॉफिट मान लो। वो कह रहा है एक से दो लाख का रेवेन्यू, तो एक पॉइंट पांच लाख का रेवेन्यू मान लो। वो कह रहा है रेंट जो है वो तीस से चालीस है, तो भाई आप पैंतीस मान लो, ठीक है। तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर लो, और यहां से आप जब आप कैलकुलेट करोगे भाई सत्ताईस पॉइंट फाइव का इसका प्रॉफिट रेशियो है, एक पॉइंट फाइव लाख का रेवेन्यू आ रहा है, तो भाई तीस लाख रुपए रिकवर करने में पूरी जिंदगी बीत जाएगी, लेकिन पैसा रिकवर नहीं होगा, तो मे बी नेवर। भाई आप सोचो ना, एक पॉइंट वन पॉइंट फाइव लाख में सिर्फ सत्ताईस वन पॉइंट फाइव लाख का रेवेन्यू है, उसमें से बयालीस हजार तो आपका भाई रेंट चला गया, उसके बाद भाई कुछ पैसा और भी मानोगे कि नहीं मानोगे, रेंट का खर्चा मानोगे, वो भी चला गया। उसके बाद वो प्रॉफिट का थ्री टू सेवन में डिवाइड होगा, भाई इसको सत्तर परसेंट नहीं मिलेगा शेखर को, इस सत्ताईस पॉइंट फाइव का सत्तर परसेंट, तो मतलब बहुत कम हो गया, मतलब भाई बहुत ही कम हो गया, तो मे बी नेवर, नेवर भाई कभी नहीं कर पाएगा वो रिकवर, कोई फायदा नहीं है करने का, ठीक है। तो इस तरह से आपको बिजनेस के बारे में सोचना है। आओ थर्ड पे, थर्ड क्या है, what could be the most likely reason for Shekhar's bias in favour of Bistupur. भाई शेखर जो है वो बिस्तुपुर में क्यों खोलना चाहता था, ये आपको मुझे बताना है। ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है, यहाँ पे आपको भाई थोड़ा सा आपको लॉजिक बनाना है भाई, आपको अपना बिल्ड करना है, यहाँ पे एलिमिनेशन चलेगा, ठीक है। अब देखते हैं भाई एलिमिनेशन से कैसे सॉल्व होगा। Crowded image of Sakchi, crowded पहले देखते हैं सेकंड वाला ऑप्शन, ठीक है। कहीं पे क्या मेंशन किया हुआ है कि शेखर के दिमाग में क्राउडेड इमेज थी साक्षी की, ऐसा तो कहीं नहीं है, उसे तो भाई जबकि क्राउड चाहिए तो ऐसा है नहीं।
तो ये इसने भाई लो इमेज बोला हुआ है, इसने बोला है वो लो इमेज है लेकिन क्राउडेड इमेज है ये नहीं बोला हुआ है ना, तो ये बात गलत है, ये भाई बिल्कुल गलत है। उसके बाद भाई थर्ड देखते हैं, it was difficult for Shekhar to associate non Bistupur with good quality product. Point है भाई, पॉइंट है, समझ में आ रहा है ये पॉइंट, बिल्कुल समझ में आ रहा है, ये पॉइंट कहीं ना कहीं सही है, बट ये क्या बायसनेस का ओनली रीजन हो सकता है, ये देखेंगे। अगर हमें इससे बेटर ऑप्शन नहीं मिला तो हमें सी के साथ जाना पड़ेगा। हायर रेंटल्स इन बिस्तुपुर, क्या ये रीजन था? सोचो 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 भाई, ये रीजन नहीं था, ये रीजन नहीं था, ये तो बिल्कुल आप एलिमिनेट कर सकते हो। लेकिन हायर रेंटल जो थे, हायर रेंटल जो थे वो तो अपोजिट है। अगर मैं कह रहा हूं कि शेखर बायस है बिस्तुपुर की तरफ, तो वो बिस्तुपुर की तरफ बायस इसलिए कि क्योंकि वहां रेंट हाई है, नहीं, ये तो सेंटेंस अपोजिट है। वो अगर ये बोलता कि वो बायस है साक्षी की तरफ, क्यों? क्योंकि वहां पे लो रेंट है, तो पॉइंट समझ में आता, हाँ भाई एक रीजन है ये। लेकिन बिस्तुपुर में तो ऑलरेडी हाई रेंट है, हाई रेंट है, उसके बाद वो बायस होगा कि बिस्तुपुर तरफ तरफ नहीं होगा, तो बिस्तुपुर ये वाला ऑप्शन गलत है। उसका patronage of Bistupur shops by executive their families, ये भी कहीं मेंशन नहीं है। अब मेरे पास ए और सी बचा, ए वाला हमने पढ़ा नहीं, ए पढ़ लेते हैं। Presence of college going crowd as he felt that the customers for the latest music. अब ए भी सही है, यहाँ पे मेरे पास सी भी सही है, लेकिन जो सी है वो क्या इसी, मतलब जो शेखर है वो सिर्फ बिस्तुपुर के, के लिए इसलिए बायस था क्योंकि उसने सोचा था कि जो नॉन बिस्तुपुर एरिया है वो गुड क्वालिटी प्रोडक्ट नहीं चाहते, नहीं, वो एक रीजन था, बट वो उसकी बायसनेस का रीजन नहीं था। वो बिस्तुपुर में सेटअप जरूर करना चाहता था क्योंकि उसने कहा कि वहां पे भाई हाई एंड लोग आते हैं, हाई प्रीमियम लोग आते हैं, लेकिन वो बायस जो था वो इसलिए था क्योंकि उसे पता था वहां पे भाई एजुकेशन हब है और वहां पे भाई कॉलेज गोइंग क्राउड है और लेटेस्ट म्यूजिक जो होता है वो कॉलेज गोइंग क्राउड ज्यादा सुनना पसंद करते हैं। तो मेरा ए आंसर जो है वो ज्यादा अप्रोप्रिएट है सी से, तो मेरा A is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू पे आओ भाई। क्वेश्चन नंबर टू है काफी इंटरेस्ट, नेक्स्ट ये क्वेश्चन नंबर फोर है, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर है, काफी इंटरेस्टिंग है। Which of the following is the most important decision criteria in such a business situation. अब ये पांचों सही है भाई, पांचों सही है, आपको चेक करना है ज्यादा सही कौन सा है भाई इस पूरे केस में। बच्चों मुझे ये बताओ, इस पूरे केस में मुझे बताओ क्या कहीं पे चेंज इन म्यूजिक इंडस्ट्री की बात हो रही है कि नहीं हो रही? नहीं हो रही, ये हम खुद ही प्रेडिक्ट कर रहे हैं। फ्यूचर मार्केट ग्रोथ की बात हो रही है कि नहीं हो रही? साक्षी की थोड़ी सी बात हुई थी, लेकिन वो मार्केट ग्रोथ क्या म्यूजिक की बात हुई? नहीं हुई। प्रॉफिटेबिलिटी की बात हुई कि भाई चाहता है शेखर कि भाई पहले महीने मेरा प्रॉफिट हो जाए, क्या ऐसी बात हुई कहीं भी? कहीं भी नहीं हुई, तो ये भी गलत है। अब बात आई फाइनेंशियल कैपेबिलिटी और रियल एस्टेट प्राइसेस। अब आप मुझे बताओ इन दोनों में से क्या चीज है? क्या फाइनेंशियल बर्डन था? नहीं था। यहां अगर आपने पैसेज को ध्यान से पढ़ा था तो उसमें यह कहीं नहीं लिखा हुआ कि भाई फाइनेंशियल क्रंच था। हाँ, ये लिखा हुआ था कि वो बोरो कर लेगा, लेकिन ये कहीं नहीं लिखा हुआ था कि एज अ एंटरप्रेन्योर उसका पैसा ही नहीं है। उसको एक प्रॉब्लम थी पैसे की, but was that the most important decision criteria? No.
Most important decision criteria was real estate prices. तभी तो वो कंफ्यूज हो रहा था मैं साक्षी जाऊं या बिस्तुपुर जाऊं, क्योंकि बिस्तुपुर में चालीस हजार की जगह थी तो साक्षी में बीस हजार की जगह थी। ये पूरे पैसेज का एसेंस था, ना कि ये एसेंस था फाइनेंशियल कैपेबिलिटी। काफी बच्चों ने ये गलत किया था, लेकिन हमें पता है हमें दो ग्रे मिलेंगे तो हम जो बेटर होगा उसको टिक करेंगे। तो मेरा आंसर क्या आ गया? मेरा आंसर आ गया रियल एस्टेट के प्राइस।
आई होप भाई आपने काफी सारा डिटेल में पूरा का पूरा Decision Making यहाँ पे मेरे साथ सीख लिया है and now you are much more confident कि किस तरह से आप अपने पूरे पेपर को अटेम्प्ट करोगे, इस पर्टिकुलर सेक्शन को टैकल कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपके कोई और क्वेश्चंस है तो आप हमें यहाँ पे व्हाट्सएप कर सकते हो, हमारे इंस्टाग्राम पे चैनल है Studybuzz Education, वो फॉलो कर सकते हो, एंड वेबसाइट है studybuzz.co.in। यहाँ पे हमारे पेन ड्राइव courses अगर आपको बाय करनी है, कोई टेस्ट सीरीज बाय करनी है, कोई आपको क्रैश कोर्स चाहिए तो यहाँ पे जाके आप सारी की सारी डिटेल्स को चेक कर सकते हो। अगर आपको भाई वीडियो अच्छा लगा है, आपको लगा है भाई यहां से आप काफी कुछ सीख रहे हो, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना ताकि भाई हमें मोटिवेशन मिलता रहे। So all the best, take care.